Hello everyone, welcome to your YouTube channel Audio Verse. Martial Peak chapter 581 से 590। अचानक चार ट्रांसेंडेंट रियलम स्वामी मारे गए थे। यह न केवल सेंट्रल कैपिटल की युद्ध शक्ति के लिहाज से एक बड़ी क्षति थी, बल्कि यह उनके मनोबल के लिए भी एक विनाशकारी झटका था। हालांकि जिस बात ने आठ महान परिवारों के कुलपतियों को और अधिक निराश किया वह यह थी कि वे यह समझने में असमर्थ थे कि देवेश के इरादे क्या थे। सत्रह से ऊपर अमर असेंशन सीमा स्वामी मेंगशी पिंग के होंठ हल्के से कांपने लगे जब उसने देवेश के चारों ओर शानदार लाइनअप को देखा। तेरह रक्त योद्धा, बूढ़ा दानव, लिंग ताइजू, ली युआन चुन और लूसी, कुल सत्रह कृषक जो उपरोक्त अमर स्वर्गारोहण सीमा तक पहुंच गए थे। इस विशाल संख्या ने सभी आठ महान परिवारों को शर्म से लाल कर दिया। उनमें से प्रत्येक परिवार ने चार या पांच ऐसे स्वामी तैयार करने के लिए सदियों तक अथक परिश्रम किया था। जब देवेश की हवेली से तुलना की जाती है तो वे जमीन पर अटके हुए स्वर्ग की ओर देखते हुए नश्वर लोगों से अलग नहीं थे। इन लोगों की ताकत अचानक इतनी कैसे बढ़ गई? उनमें से कोई भी समझ नहीं सका। यिंग जिउ, मेरा अनुसरण करो, बाकी सभी लोग अपने आप कार्य कर सकते हैं, देवेश ने एक संक्षिप्त आदेश दिया और फिर यिंग जिउ को साथ लेकर अराजक और खूनी युद्ध क्षेत्र में उतर गया। शेष सोलह ट्रांसेंडेंट मास्टर्स बिना एक शब्द कहे ऐशग्रे क्लाउड इविल लैंड बलों में उड़ गए। आठ महान परिवारों के सहयोगी कृषकों ने एक पल के लिए झिझकने के बाद देवेश की सेना का अनुसरण किया और ऐशग्रे क्लाउड इविल लैंड कृषकों को घेरना शुरू कर दिया। हमारी सेना को पीछे हटने का आदेश दें, यांग बाई अचानक प्रकट हुई और शांति से पांच महान दुष्ट राजाओं को आदेश दिया। इन पांचों के भाव आठ महान परिवारों के कुलपतियों के चेहरों पर मौजूद भावों से ज्यादा बेहतर नहीं थे। देवेश के काश्तकारों की संख्या और ताकत देखकर पांचों दुष्ट राजाओं को भी लगा कि स्थिति बहुत खराब हो गई है। इतने लंबे समय से वे आठ महान परिवारों के साथ गतिरोध में थे, लेकिन अब इस विशाल परिवर्तन के अचानक उभरने से निस्संदेह उनका गतिरोध टूट जाएगा। जो भी पक्ष देवेश का समर्थन जीत सकता है वह दूसरे पर हावी होने में सक्षम होगा। पांच महान दुष्ट राजाओं को एकमात्र सांत्वना यह थी कि देवेश ने न केवल उनकी ऐशग्रे क्लाउड इविल भूमि के लोगों को मार डाला था, बल्कि केंद्रीय राजधानी के कई स्वामी भी मारे थे। फिलहाल ऐसा लग रहा है कि उनका किसी भी पक्ष में शामिल होने का कोई इरादा नहीं है। जो भी उसे चुनौती देता वह मार डालता। यांग बाई का आदेश सुनने के बाद पांच दुष्ट राजाओं ने अपनी सेना वापस बुलाने में संकोच नहीं किया। युद्ध के मैदान में एक धीमा हॉर्न बज उठा। यह संकेत पाकर ऐशग्रे क्लाउड इविल लैंड सेनाएं पीछे हटने लगीं और धीरे धीरे अपने शिविर में वापस गायब हो गईं। देवेश के कृषकों और आठ महान परिवारों की सेनाओं ने थोड़े समय तक पीछा किया, लेकिन दुश्मन शिविर पर व्यापक हमला करने की हिम्मत नहीं की और जल्द ही वे भी अपने शिविरों में लौट आए। देवेश की हवेली में आने के बाद से एक कप चाय उबलने में जितना समय लगता है उतना ही समय बीता था, लेकिन लड़ाई खत्म हो चुकी थी। दोनों मूल पक्षों में बड़ी संख्या में मृत और घायल हुए थे, जबकि दूसरी ओर देवेश के सहयोगियों को एक भी नुकसान नहीं हुआ था। अधिक से अधिक उनमें से कुछ को कुछ मामूली चोटें आई थीं।
देवेश की हवेली के बाहर खड़े होकर वे सभी मोटे तौर पर मुस्कुराए। देवेश ने स्वयं युद्ध के मैदान के चारों ओर एक त्वरित चक्कर लगाया, गिरे हुए अमर असेंशन बाउंड्री मास्टर्स की सभी अवशिष्ट आध्यात्मिक ऊर्जा को अवशोषित किया और फिर यिंगजिउ के साथ घर लौट आया। हवेली में प्रवेश करने के बाद देवेश अपने लाभ को शुद्ध और परिष्कृत करने के लिए सीधे एकांत खेती में प्रवेश कर गया। उसने आठ महान परिवारों का अभिवादन करने की जहमत भी नहीं उठाई। इस तरह के प्रचंड अहंकार, आठ महान परिवारों की घोर उपेक्षा के कारण आठ कुलपतियों की अभिव्यक्तियां बहुत कम हो गईं। भाई यांग, क्या आपके यांग परिवार का यह छोटा लड़का कुछ ज्यादा ही घमंडी नहीं है? अपने सभी सैनिकों के पीछे हटने के बाद कांगरुई ने यांग यिंगहाओ की ओर देखा और झुंझलाहट में पूछा। उसके पास ऐसा करने के लिए पूंजी है, यांग यिंगहाओ ने उदासीनता से उत्तर दिया। लेकिन वह अभी भी आपके यांग परिवार से जूनियर है, क्या आप उस पर लगाम लगाने के लिए पितृसत्ता के रूप में अपनी स्थिति का उपयोग नहीं कर सकते? बकवास, जो कुछ भी हुआ उसके बाद क्या तुम्हें लगता है कि वह मेरे यांग परिवार की परवाह करेगा? यांग यिंगहाओ ने ठंडी आवाज में कहा। हाँ, ऐसा लगता है कि हमने गलत अनुमान लगाया, मेंगशी पिंग ने आह भरी। हमें उस समय उसे निशाना नहीं बनाना चाहिए था, उसे अपने रहस्यों को छोड़ने के लिए मजबूर करने की कोशिश नहीं करनी चाहिए थी। यदि हमने अधिक सावधानी से काम किया होता। अब अतीत को सामने लाने का क्या मतलब है? ये कुआंग रेन ने बीच में आकर मेंगशी पिंग की ओर उदासीनता से देखा और दृढ़ता से कहा, अभी स्थिति स्पष्ट है। यदि हम देवेश का समर्थन हासिल कर सकें तो आधे महीने के भीतर हम ash grey cloud evil land को हरा सकते हैं। इसके विपरीत यदि ash grey cloud evil land उसे भर्ती करने में सफल हो जाता है तो केंद्रीय राजधानी का एकमात्र भाग्य होगा विनाश। लेकिन उसने नान परिवार, जियांग परिवार, हुआंग परिवार और रेडिएंट पैलेस के चार एबव इमोर्टल असेंशन मास्टर्स को मार डाला। हम इसे कैसे संभालेंगे? गांव मो ने भौहें सिकोड़कर पूछा, यह कोई मामूली बात नहीं है। वे चार उन कुछ लोगों में से थे जो हमारे आठ महान परिवारों की भर्ती कमान के जवाब में यहाँ आए थे। अगर हम इसे अच्छी तरह से नहीं संभालते हैं तो यह अन्य सभी महान हान राजवंश बलों पर केवल भयावह प्रभाव डालेगा। हर कोई अचानक चुप हो गया और महसूस किया कि स्थिति कितनी कठिन थी। तार्किक रूप से देवेश ने इन चार लोगों को मार डाला। ऐसा कुछ नहीं था जिसे आठ महान परिवार माफ कर सकते थे, और अगर वे ऐसा करते भी थे तो उन्हें ग्रेट हान राजवंश की बाकी सेनाओं को ऐसा करने के लिए एक उचित कारण बताना होगा। लेकिन अगर उसके कार्यों की निंदा करके उन्होंने देवेश को नाराज कर दिया तो परिणाम कुछ ऐसे नहीं थे जिन्हें वे बर्दाश्त नहीं कर सकते थे। आखिर यह बच्चा किस तरह का व्यक्ति है? हुओ झेंग ने थोड़ा चिंतित भाव से पूछा, वह आज जो है वह कैसे बना? यह प्रश्न सुनकर सात जोड़ी आंखें घूम गईं और यांग यिंग हाओ की ओर देखने लगीं। यांग यिंग हाओ दुर्भाग्य से केवल कंधे उचकाए और हल्के से जवाब देते हुए कहा, मुझे मत देखो, मैं उसके बारे में ज्यादा नहीं जानता। मैं आपको केवल इतना बता सकता हूं कि उनका स्वभाव अविश्वसनीय रूप से दृढ़ है। यांग परिवार में थोड़े समय के दौरान वह कभी भी नुकसान सहने को तैयार नहीं होंगे। उसके माता पिता को बुलाओ और उनसे पूछो, उन्हें हमसे ज्यादा पता होना चाहिए, कांग रुई ने अचानक प्रस्ताव रखा। आइडिया बुरा नहीं है। भले ही यह छोटा बच्चा निर्दयी है और हमारे आठ महान परिवारों के साथ समझौता करने से इनकार करता है, फिर भी उसे अपने माता पिता की परवाह करनी चाहिए, है ना? सिर हिलाने से पहले यांग यिंग हाओ की भौं एक पल के लिए गहराई से सिकुड़ गई। बहुत अच्छा, मैं उन्हें बुलाऊंगा, लेकिन याद रखें, आप में से कोई भी उनके खिलाफ कार्रवाई नहीं कर सकता है। स्वाभाविक रूप से, स्वाभाविक रूप से। भाई यांग को चिंता करने की जरूरत नहीं है।
सात लोगों ने एक साथ सिर हिलाया। इस समय उनमें से कौन देवेश को अपमानित करने का साहस करेगा? इस युद्ध के दौरान यांग परिवार के चौथे मास्टर और उनकी पत्नी हमेशा यांग परिवार परिसर के अंदर ही रहे थे और उन्हें यांग यिंग हाओ की विशेष व्यवस्था द्वारा कभी भी अग्रिम पंक्ति में नहीं भेजा गया था। हालाँकि यांग यिंग फेंग ने कई बार युद्ध कार्य के लिए अनुरोध किया था, लेकिन जवाब हमेशा नहीं ही मिला था। देवेश को उनकी पिछली शिकायतों के मुआवजे के तौर पर बस इतना ही दे सकता था। इसके तुरंत बाद यांग परिवार के चौथे मास्टर जोड़े का आगमन हुआ। यांग यिंगफेंग ने अपनी मुट्ठियाँ पकड़ लीं और उत्सुकता से पूछा, कुलपति, आपने इस समय मुझे और मेरी पत्नी को किस कारण से बुलाया है? उन्हें और डोंग सुझू को नहीं पता था कि देवेश आज सेंट्रल कैपिटल में आए थे और अभी अभी दो युद्धरत गुटों के बीच एक बड़ी लड़ाई का निपटारा किया था, इसलिए स्वाभाविक रूप से यांग यिंगफेंग को संदेह था कि यांग यिंग हाओ अचानक उनके लिए क्यों भेजेंगे। कुछ भी महत्वपूर्ण नहीं, यांग यिंग हाओ ने हल्के से खांसते हुए कहा, यह सिर्फ़ इतना है कि मैं और अन्य पितृपुरुष देवेश के व्यक्तित्व और चरित्र को थोड़ा और समझना चाहते हैं। कायर यांग यिंगफेंग की भौहें सिकुड़ गईं, उसके चेहरे पर भ्रम और गहरा हो गया। क्या कयर को कुछ हो गया है? डोंग सुझू अचानक घबरा गया और उसने जल्दी से पूछा। यांग यिंग हाओ ने तुरंत अपना सिर हिलाया, देवेश सुरक्षित है। भाभी को चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। फिर क्या हुआ? आप अचानक मेरे करियर के बारे में क्यों जानना चाहते हैं? डोंग सुझू सतर्क हो गई। उसकी तेज निगाहों ने तेज़ी से चारों ओर देखा और पाया कि ये पितृसत्ता, जो आमतौर पर अहंकारी और अलग थलग व्यवहार करते थे, वे सभी अपने पति और पत्नी की जोड़ी की ओर सावधानी से देख रहे थे। उनमें से कुछ ने तो आधी चापलूसी वाली मुस्कान भी पहन रखी थी। ऐसा दृश्य कुछ ऐसा था जिसका उसने पहले कभी सामना नहीं किया था, जिससे डोंग सुझू को काफ़ी हैरानी हुई। यांग यिंग हाओ बेबसी से मुस्कुराए और केवल संक्षेप में बता सके कि अभी क्या हुआ था। वह अवज्ञाकारी बेटा। यांग परिवार के चौथे मास्टर ने गुस्से से कहा, जब से वह केंद्रीय राजधानी में वापस आया है, वह अभी तक परिवार के पास वापस क्यों नहीं आया है? क्या वह अभी भी अपने प्रति गलत व्यवहार करने के लिए आठ महान परिवारों के प्रति द्वेष रखता है? सभी आठ कुलपतियों ने तुरंत ही अतुलनीय रूप से बदसूरत अभिव्यक्तियाँ धारण कर ली। हालाँकि यांग यिंगफेंग अपने कार्यों के लिए देवेश को दोषी ठहराते दिख रहे थे, लेकिन वे सभी स्पष्ट रूप से समझ रहे थे कि वह वास्तव में अपने बेटे के लिए असंतोष व्यक्त कर रहे थे। यदि आठ महान परिवारों ने पहले उसके प्रति गलत व्यवहार नहीं किया होता तो वह अभी भी यांग परिवार का सदस्य होता, वह उनसे अलग खड़ा होना कैसे चुन सकता था? कुलपति, मुझे क्षमा करें, मेरा वह दुष्ट पुत्र युवा और आवेगी है, और उसने बहुत बड़ी गलती की है। अगली बार जब मैं उसे देखूँगा तो निश्चित रूप से सबकी ओर से उसे कड़ी फटकार लगाऊँगा। यह ज़रूरी नहीं है, कांग रुई ने घबराते हुए कहा। यदि यांग परिवार के चौथे मास्टर द्वारा डांटे जाने के बाद देवेश क्रोधित हो गया और आठ महान परिवारों पर अपना गुस्सा निकालने का फैसला किया तो स्थिति गंभीर हो जाएगी। हम आज देवेश के बारे में और अधिक जानना चाहते हैं, क्योंकि जिन्होंने उसे बड़ा किया है, निश्चित रूप से आप उसे किसी और से बेहतर समझते हैं। हाँ। इस बारे में यांग परिवार के चौथे मास्टर ने झिझकते हुए कहा, हालाँकि मुझे ऐसा कहने में शर्म आती है, लेकिन मेरा अपने बेटे के साथ बहुत कम संवाद हुआ है, इसलिए मैं उसके बारे में ज़्यादा नहीं जानता। मैं करता हूँ, डोंग सुझू ने अपना हाथ उठाया और चिल्लाया। सभी ने तुरंत अपना ध्यान उसकी ओर किया, उनके चेहरे पर प्रत्याशा की झलक दिखाई दी। इस प्रकार डोंग सुझू ने देवेश के बचपन से ही कई छोटी मोटी घटनाओं के बारे में बताना शुरू कर दिया, जिससे समय बीतने के साथ साथ आठ कुलपतियों की अभिव्यक्ति और अधिक अजीब होती गई।
डोंग सुझू की कहानी कहने के लगभग एक घंटे के बाद आठ लोगों ने कोई उपयोगी जानकारी नहीं सुनी थी, लेकिन दूसरी ओर वे देवेश की बचपन की हरकतों से अच्छी तरह वाकिफ हो गए थे। अच्छा, जैसे ही डोंग सुझू देवेश के अतीत की एक और कहानी शुरू करने वाली थी, यांग यिंगहाओ ने तुरंत उसे टोक दिया, अब हमारे पास एक विचार है। डोंग सुझू ने हल्के से हंसते हुए कहा, मेरा बेटा बुरा बच्चा नहीं है। कम उम्र से मैंने उसे सिखाया है कि जो लोग मेरा एक कदम सम्मान करते हैं, मैं उनका दस कदम सम्मान करता हूँ, और जो मेरे साथ गलत करते हैं, वे एक बार है है मैं तीन बार हराता हूँ। आठों कुलपतियों ने अचानक गरिमापूर्ण रूप धारण कर लिया और वे दिखने में युवा, मासूम और भोले डोंग सुझू को घूरने लगे। दूसरी ओर डोंग सुझू ने निडरता से उनकी ओर देखा, उसके चेहरे पर एक बड़ी मुस्कान थी। इस बीच यांग परिवार के चौथे मास्टर मूर्ति की तरह अपनी पत्नी के पास चुपचाप खड़े रहे। हम समझते हैं, कांग रुई ने धीरे और गंभीरता से सिर हिलाया। जब आप सब समझ गए तो हम पति पत्नी विदा लेंगे। यांग परिवार के चौथे मास्टर ने क्षमा मांगी और डोंग सुझू के साथ चले गए। यांग परिवार के चौथे मास्टर और उनकी पत्नी के चले जाने के बाद आठ कुलपतियों की अभिव्यक्ति सख्त हो गई। उन्हें एहसास हुआ कि चौथी मैडम, जो हमेशा एक युवा लड़की की तरह व्यवहार करती दिखती थीं, एक साधारण चरित्र नहीं थीं। देवेश का वर्तमान व्यवहार, रवैया और स्वभाव संभवतः उनके कई वर्षों के मार्गदर्शन का परिणाम था। जो लोग मेरा एक कदम सम्मान करते हैं, मैं उनका दस कदम सम्मान करता हूँ। क्या ऐसा था? सभी लोग चिंतन में पड़ गए। देवेश का घर। एकांत स्वर्ण नेत्र द्वारा इस बड़े पैमाने पर अवशोषण और शुद्धिकरण के बाद देवेश ने दो दिनों के लिए एकांतवास में प्रवेश किया और अंत में अमर असेंशन सीमा पांचवें चरण को तोड़ दिया, जिससे उनके और सुयान के बीच साधना में अंतर पूरी तरह से समाप्त हो गया। इस दायरे में पहुंचकर देवेश राहत की सांस लेने से खुद को नहीं रोक सका। जब से वह सुयान से मिला था, उसकी ताकत हमेशा उसकी ताकत से बेहतर रही थी। उसके पति के रूप में देवेश स्वाभाविक रूप से उससे आगे निकलना चाहता था। यह न तो प्रतिस्पर्धा की भावना थी और न ही मर्दाना गर्व की भावना। देवेश किसी से भी बेहतर समझता था कि सुयान की क्षमता कितनी असीमित थी और अगर वह एक पल के लिए भी शांत हो जाता तो उनके बीच की खाई और भी चौड़ी हो जाती। अपने रिट्रीट से बाहर निकलने के बाद देवेश ने एक बार फिर ऐशग्रे क्लाउड इविल लैंड बलों के खिलाफ अपने घर में विभिन्न मास्टर्स का नेतृत्व किया। लेकिन इतना बड़ा नुकसान झेलने के बाद ऐशग्रे क्लाउड इविल लैंड अब बच नहीं पाया था, इसलिए देवेश के हमले से उन्हें कोई महत्वपूर्ण नुकसान नहीं हुआ, केवल कई अमर असेंशन मास्टर्स और कुछ मॉन्स्टर बीस्ट्स को खोना पड़ा। इस बार फसल नाम मात्र की हुई। हालांकि देवेश चिंतित नहीं था। शुरू से ही उसने केवल सॉलिटरी गोल्डन आई से प्राप्त लाभों को अपनी साधना में सहायक के रूप में माना था। यदि वह वास्तव में मजबूत बनना चाहता था तो वह केवल अपनी दृढ़ता और समर्पित साधना पर भरोसा कर सकता था। उसके बार बार हमले करने का कारण था, एक, दुश्मन के अमर असेंशन बाउंड्री मास्टर्स को काटकर आध्यात्मिक ऊर्जा प्राप्त करना और दूसरा, लाइव युद्ध के माध्यम से खुद को बेहतर बनाना। एक महीने बाद देवेश के लगातार हमलों के तहत ऐशग्रे क्लाउड इविल लैंड को कई दर्जन हताहतों का सामना करना पड़ा और दानव लॉर्ड यांग बाई के आदेश पर उन्होंने अपनी सेना वापस खींच ली और अब हमला करने की पहल नहीं की। पिछले महीने देवेश की हवेली द्वारा ऐशग्रे क्लाउड इविल लैंड बलों को दबाने के साथ आठ महान परिवारों को थोड़ी राहत मिली, लेकिन हालांकि उन्होंने कभी कभी ऐशग्रे क्लाउड इविल लैंड को परेशान करने के लिए देवेश के साथ सहयोग किया, लेकिन उन्होंने कभी भी बड़े पैमाने पर काम नहीं किया। तैनाती इसलिए क्योंकि वे अभी भी यह निर्धारित नहीं कर सके कि देवेश के असली इरादे क्या थे।
केंद्रीय राजधानी में स्थिति अनिवार्य रूप से देवेश की हवेली, आठ महान परिवारों और ऐशग्रे क्लाउड इविल लैंड के बीच तीन तरफा संघर्ष बन गई थी। इन तीन गुटों के बीच संबंध अस्पष्ट और जटिल थे। आठ महान परिवार और ऐशग्रे क्लाउड इविल लैंड स्वाभाविक रूप से कट्टर दुश्मन थे, जबकि देवेश की हवेली, जो उनके बीच स्थित थी, अक्सर ऐशग्रे क्लाउड इविल लैंड पर हमला करती थी, लेकिन आठ महान परिवारों को कोई चेहरा नहीं देती थी। जब आठ महान परिवारों के लोगों ने देवेश की सेना को नाराज़ किया तो देवेश अक्सर बेहद भारी हाथ से जवाबी हमला करता था। सौभाग्य से आठ महान परिवारों के कुलपतियों ने अपने और अपने सहयोगियों के परिवारों के सभी कुलीनों को देवेश की सेनाओं को न भड़काने का आदेश जारी किया था। युद्ध के मैदान में किसी प्रकार के हितों का टकराव होने पर भी उन्हें दांत पीसकर सहना पड़ता था। इस महत्वपूर्ण समय में आठ महान परिवार देवेश के साथ कोई मनमुटाव पैदा नहीं करना चाहते थे। परिणामस्वरूप युद्ध के मैदान में बचा हुआ सारा माल देवेश की सेना द्वारा छीन लिया गया। मृत ऐशग्रे क्लाउड इविल लैंड कल्टीवेटरों की सभी गोलियाँ और कलाकृतियाँ देवेश के सहयोगियों द्वारा एकत्र की गईं। आठ महान परिवारों या उनके सहयोगियों के लिए एक भी टुकड़ा नहीं छोड़ा गया। देवेश की हवेली की प्रतिष्ठा तेज़ी से बढ़ी और फैल गई। एक महीने के बाद बड़ी संख्या में किसान देवेश के घर के बाहर इकट्ठे हो गए और जब क्यू ही मेंग ने देखा और कुछ प्रारंभिक जाँच की तो उसने तुरंत देवेश को ढूंढ लिया। यह क्या है? हवेली के बाहर बहुत सारे लोगों ने डेरा जमा लिया है। कौन देवेश की भौहें सिकुड़ गईं? उसकी अभिव्यक्ति थोड़ी असंतुष्ट थी, सोच रहा था कि अब कौन उसे परेशान करना चाहता है। जो लोग खुद को आपके यहाँ काम पर रखना चाहते हैं। खुद को मेरे पास काम पर रख लो, देवेश स्तब्ध रह गया। उसने तुरंत हँसते हुए कहा, यह विरासत का युद्ध नहीं है। क्यू यी मेंग ने अपनी आँखें घुमाई और जारी रखा। बाहर वाले सभी प्रथम श्रेणी बल हैं जिन्होंने आठ महान परिवारों की भर्ती कमान प्राप्त की और केंद्रीय राजधानी में आए। चूँकि आठ महान परिवारों ने ही उन्हें बुलाया था तो मेरी तलाश में क्यों आए? देवेश ने असमंजस भरी दृष्टि से कहा। बेवकूफ़ मत बनो, क्यू ही मेंग ने कहा। ऐसा इसलिए है क्योंकि यह जगह अधिक सुरक्षित है। हमारे आने से पहले पहले से ही कुछ प्रथम श्रेणी बल थे जो सहायता प्रदान करने के लिए केंद्रीय राजधानी में आए थे, लेकिन उन सभी बलों को गंभीर हताहतों का सामना करना पड़ा है और लगभग सभी का सफाया हो गया है। अपने संप्रदायों और परिवारों के मुख्य सदस्यों के मरने या गंभीर चोटें लगने के कई उदाहरणों के साथ हाल ही में आए लोग उन्हें आश्रय देने के लिए आठ महान परिवारों पर भरोसा करने की हिम्मत कैसे कर सकते हैं? तो वे इसके बजाय मेरे पास आए हैं, देवेश की अभिव्यक्ति एक बार फिर अजीब हो गई। एन क्यू ही मेंग ने हल्के से सिर हिलाया और हवेली में पहले से ही एक सफल उदाहरण मौजूद है। आपका मतलब लू परिवार से है, देवेश तुरंत समझ गया। एन लू परिवार भी कुछ समय पहले केंद्रीय राजधानी में आया था, लेकिन वास्तव में आठ महान परिवारों के बजाय आपके साथ शामिल हो गया। इस दौरान लू परिवार को किसी भी तरह की मौत का सामना नहीं करना पड़ा और इसके बजाय उन्होंने कई ऐशग्रे क्लाउड इविल लैंड कृषकों को मार डाला। क्यू यी मेंग ने चालाकी से हँसते हुए कहा, आपने एक मिसाल कायम की है और अब हर कोई इसका फ़ायदा उठाना चाहता है। आप इसे संभालने की क्या योजना बनाते हैं?
यह देवेश की भौह सिकुड़ गई। उन्होंने लू परिवार को अपने साथ शामिल होने की अनुमति दी थी क्योंकि लूसी के साथ उनकी थोड़ी दोस्ती थी और लू परिवार के कुलीन लोग भी जानते थे कि उचित शालीनता कैसे दिखानी है। यदि केंद्रीय राजधानी में आने वाली अन्य ताकतें खुद को उसकी हवेली से जोड़ना चाहती थीं, तो यह भूल जाएँ कि वहाँ उन सभी को समायोजित करने के लिए पर्याप्त जगह नहीं थी। भले ही वह उन सभी को समायोजित कर सके, इतने सारे लोगों के अचानक एक साथ इकट्ठा होने, संघर्ष और विरोधाभास के कारण उत्पन्न होना ही था। हालाँकि कुछ देर तक सोचने के बाद देवेश अचानक मुस्कुराया, चूँकि वे खुद को मेरे पास काम पर रखने आए हैं, इसलिए उन सभी को अंदर आने दो। क्यू यी मेंग एक पल के लिए स्तब्ध रह गई। देवेश के चरित्र के बारे में वह जो जानती थी, उसके अनुसार वह आमतौर पर इन सभी लोगों को भगा देता था, इसलिए यह प्रतिक्रिया उसकी उम्मीदों से काफी अलग थी। हालाँकि अपनी भौहें सिकोड़ते हुए और इस बारे में सोचते हुए क्यू यी मेंग ने जल्दी से मुस्कुराते हुए सिर हिलाया, आपकी भूख वास्तव में बहुत बड़ी है। यह एक अवसर है, देवेश ने व्यंग्य किया, केंद्रीय राजधानी आठ महान परिवारों को नया खून लाना चाहिए। क्यू यी मेंग की आँखें चमक उठीं, उसने गुप्त रूप से ऐसे परिणाम की आशंका जताई और उचित व्यवस्था करने के लिए जल्दी से घर छोड़ दिया। आठ महान परिवारों की ओर से देवेश के घर के सामने जमा भीड़ को दूर से देखने पर सभी के चेहरे के भाव काफी बदसूरत थे। ये सभी सेनाएँ आठ महान परिवारों की भर्ती कमान के जवाब में केंद्रीय राजधानी में आई थीं, लेकिन अब वे आठ महान परिवारों के साथ सेना में शामिल होने के इच्छुक नहीं थे, बल्कि खुद को देवेश के लिए नियुक्त करना चाहते थे। आठ महान परिवारों के मुखिया यह महसूस करने से खुद को नहीं रोक सके कि उन्होंने अपने लिए जो भोजन तैयार किया था, उसे किसी और ने छीन लिया है। समय बदल गया है, कांगरुई ने हल्की सी आह भरी, ऐसा लग रहा था जैसे वह भविष्य की कल्पना कर रहा हो जो जल्द ही आने वाला है। देवेश की हवेली के बिल्कुल विपरीत महान हान राजवंश की बाकी सेनाओं द्वारा आठ महान परिवारों की अस्वीकृति और अविश्वासपूर्ण प्रदर्शन पर था। एक बार जब यह प्रवृत्ति एक निश्चित चरम बिंदु पर पहुँच गई तो आठ महान परिवारों की प्रतिष्ठा पूरी तरह से नष्ट हो जाएगी और उनकी जगह देवेश की हवेली ले लेगी। एक बार जब यह संकट टल गया तो केंद्रीय राजधानी किसके हाथ में जाएगी? आपके यांग परिवार ने एक भयानक चरित्र का निर्माण किया है। अन्य सात कुलपतियों ने यांग यिंग हाओ को ईर्ष्या की दृष्टि से देखा। यांग यिंग हाओ का मुँह हल्का सा हिल गया और उसने आह भरी, मैं केवल आशा कर सकता हूँ कि वह अभी भी अपने वंश का कुछ सम्मान करेगा। इस बीच देवेश का घर बेहद व्यस्त हो गया। उन सभी सेनाओं को जो स्वयं को किराए पर देने के लिए आई थीं, उन्हें स्वर्गीय महल में जाने की अनुमति दी गई। एक बार इस बैरियर के अंदर, चाहे वह कोई भी हो, वे राहत की सांस लेने से खुद को नहीं रोक सके। उन्हें ऐसा महसूस हो रहा था कि आखिरकार उन्हें अपनी सुरक्षा की गारंटी देने के लिए कुछ मिल गया है। देवेश की मूल सेनाओं की ताकत की सावधानी पूर्वक जाँच करने के बाद ये सभी ताकतें ईमानदार और कानून का पालन करने वाली बन गईं। क्यू यी मेंग के आदेशों और व्यवस्थाओं के सामने किसी ने भी असहमत होने की हिम्मत नहीं की। एक बार जब ये लोग अंदर आ गए तो देवेश की मूल रूप से विशाल हवेली में और भी अधिक भीड़ हो गई। इन नई सेनाओं को मूलतः एक ही प्रांगण में व्यवस्थित किया गया था। इन आवासों में लोगों के बैठने और ध्यान करने के लिए पर्याप्त जगह थी। लोगों के लिए अलग कमरे और बिस्तर रखने के लिए भी पर्याप्त जगह नहीं थी।
हालाँकि किसी ने एक भी शिकायत नहीं की। देवेश के घर में आश्रय पाकर ही वे बहुत संतुष्ट हुए। हर दिन अधिक से अधिक सेनाएँ देवेश की हवेली में शामिल होने के लिए कहती और देवेश उन्हें बिना शर्त स्वीकार कर लेते। ये सभी सेनाएँ ऐशग्रे क्लाउड इविल लैंड के खिलाफ लड़ने के लिए स्वेच्छा से यहाँ आई थीं, इसलिए भले ही आठ महान परिवार अपने दिलों में नाराज़ थे, उन्होंने उनके साथ हस्तक्षेप करने का कोई प्रयास नहीं किया। जैसे जैसे समय बीतता गया, देवेश की हवेली धीरे धीरे शांत होती गई। अब तक घर पूरी तरह से 2000 से अधिक स्वामियों से भर गया था जो अब अंदर रह रहे हैं। देवेश के पास मौजूद मूल सत्रह ट्रांसेंडेंट्स के अलावा अतिरिक्त दस शामिल हो गए थे। इनमें से प्रत्येक पावर हाउस एक अलग प्रथम श्रेणी बल से था। जिस दर से देवेश की हवेली की ताकत बढ़ी वह बहुत सनसनीखेज थी और उसने आठ महान परिवारों और ऐशग्रे क्लाउड इविल लैंड को अब शांत बैठने में सक्षम नहीं होने के लिए मजबूर कर दिया। जैसे ही रात हुई, दो गुट के लोग देवेश के घर के सामने पहुँचे। वे दोनों मुख्य द्वार के बाहर एक दूसरे से टकरा ही रहे थे। बाईं ओर दो महिलाएँ थीं, उनमें से एक अद्वितीय मनमोहक सुंदरी थी, दूसरी ताज़ा युवा आत्मा बेगुलिंग दानव रानी शान किंग लो और उसकी दासी बी लो। दूसरी तरफ़ आठ पुरुष थे, आठ महान परिवारों के वर्तमान कुलपति। यहाँ एक दूसरे से मिलने पर ये कुआंग रेन ने गुस्से से दहाड़ते हुए कहा, भ्रामक दानव रानी। जैसे ही वह बोला ट्रू क्यूई आगे बढ़ गया, ज़ाहिर तौर पर उसका इरादा यहाँ कुछ शुरू करने का था। अन्य सात कुलपतियों ने भी शान किंग लुओ को द्वेषपूर्ण भावों से देखा। शान क्विंग लुओ जल्दी से कुछ कदम पीछे हट गई। उसने चुपचाप अपनी सच्ची क्यूई को संक्षेप में प्रस्तुत किया। उसका दिल काफ़ी चिंतित था। उसे उम्मीद नहीं थी कि ये आठों लोग भी उसकी तरह चुपचाप अपनी आभा छिपाकर यहाँ आ जाएँगे और उनकी अचानक मुठभेड़ हो जाएगी। राक्षस महिला, तुम यहाँ क्या कर रही हो? कांगरुई से तीखी पूछताछ की गई। शान किंग लुओ ने एक शब्द भी नहीं कहा, केवल इन आठ लोगों को सतर्कता से देखा। किसी बकवास की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि उसने खुद को हमारे हवाले कर दिया है। हमें उसे मार देना चाहिए, गाँव मो ने ठंडी आवाज़ में कहा। सभी ने दृढ़ता से सिर हिलाया और कार्रवाई करने ही वाले थे कि तभी एक व्यक्ति देवेश के घर से बाहर निकला और बोला, सभी लोग कृपया अंदर आएँ। देवेश ने कहा कि यहाँ हर कोई मेहमान है और उसे उम्मीद है कि आप उसके घर के बाहर कोई गड़बड़ी नहीं करेंगे। घर। इस आवाज़ की आवाज़ सुनकर आठ महान परिवारों के कुलपतियों ने अचानक अजीब अभिव्यक्तियाँ दिखाईं, जबकि क्यू शॉ चेंग ने देवेश के घर से निकले दूत की ओर अपनी आँखें घुमाईं और चिल्लाया, मेंगर। पिता क्यू यी मेंग गर्मजोशी से मुस्कुराए और विनम्रता से क्यू शॉ चेंग को प्रणाम किया और फिर सुरुचिपूर्ण ढंग से आगे कहा, आप सभी को देवेश के साथ चर्चा करने के लिए यहाँ आना चाहिए। वह पहले से ही मुख्य हॉल में आपका इंतज़ार कर रहा है, कृपया अंदर आए। इतना कहते ही वह एक कदम पीछे हट गई और रास्ता खोल दिया। हम ये कुआंग रेन ने शान किंग लो की ओर घूर कर देखा, इस बार हम तुम्हें छोड़ देंगे, बस यह सुनिश्चित करना कि हम तुम्हें फिर कभी न देखें। इस धमकी को पीछे छोड़कर वह तेज़ी से घर की ओर आगे बढ़ गया। हेवनली पैलेस के बैरियर में एक खुला स्थान दिखाई दिया, जिससे आठ लोगों को अंदर आने की अनुमति मिल गई। जब ये आठ लोग अंदर आए, क्यू यी मेंग शान किंग लो की ओर मुड़े और मुस्कुराए, बड़ी बहन को भी अंदर आना चाहिए। क्या देवेश को पता था कि मैं भी आऊँगा?
शान क्विंग लो ने ज़बरदस्ती मुस्कुराते हुए पूछा। मुझे नहीं पता। उन्होंने केवल इतना कहा कि बाहर मेहमान थे और मुझसे उनका स्वागत करने को कहा। मुझे उम्मीद नहीं थी कि इस तरह के मेहमान होंगे, क्यों ही मेंग ने चुपचाप श्राप दिया। यदि वह जानती थी कि यह आठ महान परिवारों के कुलपति आए थे तो वह हठपूर्वक उनकी अभिवादन पार्टी के रूप में कार्य करने से इनकार कर देती। आखिरकार उसके पिता उनमें से थे। वह छोटा कमीना, वह हमेशा रहस्यमय व्यवहार करने की कोशिश करता रहता है, शान किंग लोह से। क्यू यी मेंग ने अचानक अचंभित होकर शान किंग लो की ओर देखा, उसकी खूबसूरत आँखों में एक अजीब सी चमक चमक रही थी। यह देखकर शान किंग लो ने जल्दी से अपनी अभिव्यक्ति को समायोजित किया, जल्दी से अपनी आभा वापस ले ली। जैसे वह अभी अभी एक सपने से जागी हो, क्यू यी मेंग की आँखों का ध्यान फिर से केंद्रित हो गया, उसके दिल में आतंक की भावना घर कर रही थी। यह स्पष्ट था कि आकर्षक दानव रानी का आकर्षण अन्य महिलाओं के खिलाफ भी प्रभावी था। मुख्य हॉल के अंदर आठ कुलपतियों ने अपनी सीटें ले ली थीं, जब शान किंग लो शांति से अंदर आए और उनके सामने बैठ गए। हालाँकि वह जानती थी कि आठ कुलपतियों के उसके प्रति दुर्भावनापूर्ण इरादे थे, वह जानती थी कि जब तक वह यहाँ थी, देवेश उसे कोई नुकसान नहीं पहुँचने देगा। इसके अलावा, इस समय आठ कुलपतियों के पास शान किंग लो के साथ परेशानी खोजने का कोई समय नहीं था क्योंकि उन सभी का ध्यान देवेश पर था, जो मेज के शीर्ष पर बैठे थे। कमरे का वातावरण शांत और सूक्ष्म लेकिन जटिल था। वे सभी असमंजस में थे कि इस चर्चा को कैसे संभालें। यांग परिवार का यह प्रत्यक्ष वंशज, जो उनसे एक पूरी पीढ़ी नीचे था, वास्तव में उस बिंदु तक पहुँच गया था जहाँ वह उनके साथ समान शर्तों पर बात करने के योग्य था। उनकी वृद्धि की गति आश्चर्यजनक से कम नहीं थी, उन्होंने अपनी वर्तमान ऊंचाई तक पहुँचने के लिए केवल एक वर्ष का उपयोग किया। उसी पीढ़ी के लोग उसके साथ तालमेल बिठाने में असमर्थ थे और इसके बजाय वे केवल उसे विस्मय की दृष्टि से देख सकते थे। इस बात की पूरी संभावना है कि उनमें से कोई भी अपने शेष जीवन में उसे पकड़ नहीं पाएगा। यहाँ तक कि लियू किंग याओ, जिन्हें कभी सेंट्रल कैपिटल के पहले यंग लॉर्ड के रूप में जाना जाता था, उनके समान वाक्य में चर्चा के योग्य नहीं थे। इन सभी आठ बूढ़ों को उसका सामना करते हुए गहरा सदमा और आश्चर्य महसूस हुआ। जब घर की नौकरानियों ने उन्हें चाय की पेशकश की तो आठों कुलपतियों ने उसे पी लिया, लेकिन उनमें से किसी को भी कुछ भी स्वाद नहीं आया। उनकी जुबानों पर सिर्फ़ तीखी कड़वाहट फैली हुई थी। एक कप कड़वी चाय पीने के बाद आठ महान परिवारों के कुलपतियों ने धीरे धीरे अपना धैर्य खो दिया। जब सब कुछ कहा और किया गया, तब भी वे केंद्रीय राजधानी की महाशक्तियों के संबंधित प्रमुख थे। चाहे वह हैसियत के मामले में हो या अपनी खुद की खेती के मामले में, वे औसत लोगों से बहुत दूर थे। वे अलग थलग और अहंकारी व्यवहार करने के आदि थे, लेकिन देवेश के घर पहुँचने के बाद उन्हें सावधानी से व्यवहार करने के लिए मजबूर होना पड़ा। स्वाभाविक रूप से उन्हें कुछ असंतोष और गुस्सा महसूस हुआ। विशेषकर देवेश के चेहरे पर इस समय जो शांति और आत्मविश्वास का भाव था, वह उनकी आँखों में विशेष रूप से आत्मसंतुष्ट दिखाई दे रहा था। मेज के शीर्ष पर बैठे हुए उसने एक भी शब्द नहीं बोला। ऐसा लग रहा था कि वे पहले उससे बात करने का इंतज़ार कर रहे थे। अब इसे बर्दाश्त करने में असमर्थ गाँव मो अचानक खड़ा हो गया और चिल्लाया, छोटे भतीजे, हम पितृसत्ता आठ महान परिवारों के प्रतिनिधियों के रूप में आपके साथ महत्वपूर्ण मामलों पर चर्चा करने के लिए यहाँ आए हैं, लेकिन आपने वास्तव में इस जादूगरनी को यहाँ बैठने की अनुमति दी है, कुमा। आपका इससे क्या मतलब है?
जादूगरनी शान क्विंग लो की आँखों में ठंडी रोशनी चमक उठी, अचानक बर्फीली मुस्कान आ गई। पैट्रियार्क गाओ को अपने शब्दों से सावधान रहना चाहिए, मैं इस तरह अपमानित होने के बाद खुद को रोक नहीं पाऊँगा। हम एक बार एक जादूगरनी हमेशा एक जादूगरनी होती है। यदि आज हम लिटिल नेफ्यू यांग का सामना नहीं कर रहे होते तो हम पुराने स्वामी तुरंत आपकी दयनीय जिंदगी ले लेते। आपको हमारी उपकारिता को कृतज्ञतापूर्वक स्वीकार करना चाहिए और जल्दी से चले जाना चाहिए, या क्या आप इस पुराने मास्टर को यहाँ कार्रवाई करने के लिए मजबूर करने की योजना बना रहे हैं? गांव रंगफेंग की मृत्यु जहर राजा और भूत राजा के हाथों हुई थी, इसलिए गांव मो और ऐशग्रे क्लाउड इविल लैंड के महान दुष्ट राजाओं के बीच विरोधाभास स्वाभाविक रूप से अप्रासंगिक था। मेरी हवेली में मेरी अनुमति के बिना कोई भी किसी और के खिलाफ कार्रवाई नहीं कर सकता, देवेश ने अपनी उंगलियां चटकाते हुए ठंडी आवाज में कहा। अगले ही पल आठ महान परिवारों के सभी कुलपतियों के चेहरे बहुत बदल गए। उन्हें ऐसा महसूस हुआ मानो कोई रहस्यमयी ऊर्जा अचानक उनके चारों ओर प्रकट हो गई हो और उनकी सच्ची क्यूई का उपयोग करने की उनकी क्षमता को दबा दिया हो। पूरी तरह से आश्चर्यचकित होकर वे सभी भयभीत होकर देवेश की ओर देखने लगे। वे समझ नहीं पा रहे थे कि देवेश ने उनकी उपरोक्त अमर असेंशन सीमा साधनाओं को पूरी तरह से रोकने के लिए कौन सी विधि का उपयोग किया था। यह बहुत ही भयावह था। देवेश उदासीन रहे, उनका मतलब केवल उन्हें एक छोटी सी चेतावनी देना था, मेंग वू या को उनकी कैद से मुक्त करने का संकेत देने के तुरंत बाद। इस स्वर्गीय महल के अंदर मेंग वू या सब कुछ नियंत्रित करने में सक्षम थी। भले ही यह एक पारलौकिक क्षेत्र का स्वामी था जिसने इस स्थान में प्रवेश किया था, उनके जीवन या मृत्यु को मेंगवू या द्वारा दृढ़ता से समझा जाएगा। इस वजह से वह अत्याचारी सेना के राजा को स्वर्गीय महल में खींचना और उसे मारना चाहता था। दुर्भाग्य से लाइटनिंग फ्लैश शैडो किंग ने तेजी से बाद वाले को बचा लिया, जिससे कोषाध्यक्ष मेंग की योजना विफल हो गई। उसके दिल में गुस्सा उमड़ रहा था। गांव मो ने देवेश को हठपूर्वक देखा, लेकिन यह जानते हुए कि अब अपना आपा खोने का समय नहीं है, उसने किसी तरह अपना गुस्सा रोका और बदसूरत अभिव्यक्ति के साथ पूछा, छोटे भतीजे, तुम अभी भी सदस्य हो यान परिवार, क्या आप नहीं हैं? क्या अब आप ऐशग्रे क्लाउड इविल लैंड का पक्ष लेना चाहेंगे? अन्य सात कुलपतियों के चेहरे गरिमापूर्ण थे और वे देवेश की ओर देख रहे थे। शैतानों और राक्षसों के साथ सांठगांठ करना, एक राक्षसी गुप्त कला की खेती करना, केंद्रीय राजधानी के शासन को उखाड़ फेंकने का प्रयास करना। देवेश ने लापरवाही से एक के बाद एक आरोप गिनाते हुए कहा, ये आठ महान परिवारों के एक तरफा बयान हैं। अब आप एक तरफा पूछ रहे हैं कि क्या मैं ऐशग्रे क्लाउड इविल लैंड के पक्ष में खड़ा होना चाहता हूँ? मेरे अच्छे अंकल, क्या मेरे पास खंडन करने का कोई विकल्प है? देवेश ने चारों ओर आठ बूढ़ों की ओर ठंडी नजर से देखा। आठों कुलपतियों ने तुरंत अजीब अभिव्यक्तियां की, उनके चेहरे शर्म से कुछ गर्म हो गए। उस समय उनके आठ महान परिवारों ने देवेश का नाम खराब करने के लिए हर संभव तरीके का इस्तेमाल किया था, जबकि वह विरोध करने में असमर्थ थे, लेकिन अब अब उसके पास आठ महान परिवारों के समान स्तर पर बैठने की योग्यता थी। वास्तव में इस समय उसके हाथ में जो शक्ति थी वह आठ महान परिवारों में से किसी को भी खत्म करने में सक्षम थी। उनसे बात करते समय देवेश के ठंडे स्वर ने उनकी रीढ़ में ठंडक पहुंचा दी। हालांकि अफवाहों के बीच एक बात ऐसी भी है जो गलत नहीं है। मैंने वास्तव में पहले ऐशग्रे क्लाउड इविल लैंड के लोगों के साथ मिलीभगत की है। देवेश को भयभीत दृष्टि से देखने पर आठों कुलपतियों के चेहरे तुरंत पीले पड़ गए। देवेश ने बेगुइलिंग दानव रानी की ओर इशारा किया और मुस्कुराते हुए कहा, शान किंग लो और मैं पुराने परिचित हैं।
जब मैंने खुद को ऐशग्रे क्लाउड इविल लैंड में फेंक दिया और दुर्भाग्य का सामना किया तो मुझे उससे बहुत देखभाल मिली। हर दयालुता का बदला कृतज्ञता से दिया जाना चाहिए और किसी भी प्रकार की नाराजगी का बदला बदले से लिया जाना चाहिए। इसलिए अगर कोई उसके साथ अहितकर व्यवहार करने की कोशिश करता है तो उसे चेहरा न देने के लिए मुझे दोष न दें। ये शब्द सुनकर राक्षसी रानी का चेहरा खुशी से भर गया, उसके हृदय में गर्व की भावना जाग उठी। जिस आदमी को उसने चुना था, उसने आठ महान परिवारों के कुलपतियों के दबाव के बावजूद भी जब उसकी रक्षा करने की बात आई तो पीछे हटने से इनकार कर दिया, जिससे बाद वाले को थोड़ा सा भी प्रतिरोध दिखाने की हिम्मत नहीं करनी पड़ी। शान किंग लो ने चुपचाप इस सब के बारे में सोचा क्योंकि उसकी खूबसूरत आंखें थोड़ी धुंधली हो गईं। ऐसी घटनाएं केवल लिटिल नेफ्यू और इस एंच द बेगुलिंग डेमन क्वीन के व्यक्तिगत संबंधों की हैं और इन्हें शैतानों और राक्षसों के साथ मिलीभगत के रूप में नहीं माना जा सकता है। सार्वजनिक और निजी मामले अलग अलग मुद्दे हैं, हम सब इतना समझते हैं। कांग रुई ने देवेश का बचाव करने की पहल करते हुए तुरंत कहा। यांग यिंग हाओ ने धीरे से आह भरी और जारी रखा, देवेश, छह महीने पहले मेरे यांग परिवार और सेंट्रल कैपिटल के आठ महान परिवारों ने आपके साथ अन्याय किया था और इसके लिए मैं माफी मांगता हूं। इन पिछली घटनाओं के संबंध में इस कठिन समय का सामना करने के बाद मेरे आठ महान परिवार आपको उचित मुआवजा देंगे और आपकी किसी भी मांग को पूरा करेंगे। महान अंकल, देवेश ने गंभीरता से जवाब देने से पहले एक पल के लिए झिझकते हुए कहा, चलो आधे साल पहले की घटनाओं का जिक्र नहीं करते, मुझे अब इसकी कोई परवाह नहीं है। अगर मुझे कुछ चाहिए तो मैं इसे अपने लिए ले लूंगा। आठ महान परिवारों को मुझे किसी भी प्रकार का मुआवजा देने की कोई आवश्यकता नहीं है। यांग यिंग हाओ रुके और फिर हल्के से सिर हिलाया, यह जानते हुए कि उनके ऐसा कहने से देवेश यह संकेत दे रहे थे कि आठ महान परिवारों में उनका विश्वास पूरी तरह से खत्म हो गया है, लेकिन साथ ही उन्हें इस बात की भी परवाह नहीं है कि आधे साल पहले क्या हुआ था। आखिरकार जिन लोगों ने उस समय खुले तौर पर उसके खिलाफ कार्रवाई की थी वे सभी मूल रूप से मर चुके थे। मेरे सभी अच्छे चाचा आज मुझसे क्या चर्चा करना चाहते हैं? देवेश ने काम पर उतरते हुए पूछा। आठ बूढ़ों ने अपनी अभिव्यक्ति को समायोजित किया और यांग यिंग हाओ ने हल्के से खांसते हुए कहा, यह कोई जरूरी बात नहीं है। चूंकि बेगुइलिंग दानव रानी भी आज यहाँ है, जाहिर तौर पर उसे भी आपसे कुछ मुद्दों पर चर्चा करनी है, तो आप पहले उसके साथ चर्चा क्यों नहीं करते? देवेश हल्के से मुस्कुराया, मुद्दे को जबरदस्ती न उठाते हुए। वह जानता था कि वे सभी इस बात को लेकर असहज महसूस कर रहे थे कि शान किंग लो यहाँ क्यों आई थी और कार्रवाई करने से पहले वह सुनना चाहते थे कि उसे क्या कहना है। शान किंग लो की ओर देखने के लिए अपना सिर घुमाते हुए वह मुस्कुराया और आठ कुलपतियों से अपने इरादों को छिपाने का प्रयास करते हुए स्पष्ट रूप से कहा, देवेश, मैं आपको जीतने के लिए दानव भगवान के आदेश पर आज यहाँ आया हूँ। यांग यिंग हाओ और अन्य कुलपतियों के चेहरे जल्दी ही उदास हो गए। हालांकि उनके पास अपने अनुमान थे, शान क्विंग लुओ को वास्तव में बाहर आकर यह कहते हुए सुनने के बाद वे अभी भी चिंतित थे। उन सभी ने अपने कान खड़े कर लिए और ध्यान से सुनने लगे। सर डेमन लॉर्ड को उम्मीद थी कि आप आठ महान परिवारों को नष्ट करने और दुनिया को नियंत्रित करने के लिए उनके साथ सेना में शामिल हो सकते हैं। शान क्विंग लो ने स्वतंत्र रूप से और आसानी से बात की। ऐसा प्रतीत होता है कि वह आठ कुलपतियों को अपनी नजरों से दूर नहीं रख रही थी। देवेश ने भौहें चढ़ाई और दिलचस्पी दिखाते हुए पूछा, क्या फायदे हैं?
इस युद्ध के बाद यह दुनिया आपकी होगी। देवेश थोड़ा स्तब्ध हुए बिना नहीं रह सका। राक्षस भगवान क्या चाहते हैं? उनका एकमात्र लक्ष्य आठ महान परिवारों का सफाया करना है, शान क्विन लो ने थोड़ी नाराज़गी के साथ उत्तर दिया। उसका लहजा कुछ हद तक मजबूर था। ज़ाहिर तौर पर उसे इस बात पर विश्वास नहीं था कि यांग बाई ने केवल वध करने के लिए केंद्रीय राजधानी पर आक्रमण करने के लिए इतने सारे स्वामी लाए थे। यदि उसे इस कार्य से कोई लाभ नहीं मिला तो क्या उसने ऐसा करने की हिम्मत उठाई होगी? सर डेमन लॉर्ड ने भी कहा। जब शान किंग लो ने देवेश की ओर देखा तो उसके गाल अचानक नशीली लाली से भर गए। यदि आप उससे वादा कर सकते हैं तो वह आपको धन्यवाद उपहार के रूप में सबसे पहले बेगुलिंग डेमन क्वीन दे सकता है। हाँ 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 देवेश हंसे और शान किंग लो की ओर अर्थपूर्ण दृष्टि से देखा, क्या तुम पहले से ही मेरी नहीं हो? वह क्या सोचता है कि वह तुम्हें मेरे लिए क्या योग्यताएँ प्रदान करेगा? मुझे भी ऐसा ही लगता है, शान किंग लो आकर्षक ढंग से मुस्कुराए और सिर हिलाया। आठ महान परिवारों के कुलपतियों के चेहरे पर अचानक अजीब अभिव्यक्तियाँ थीं। ऐसा क्यों लगता है कि देवेश और विश्व प्रसिद्ध बेगुलिंग डेमन क्वीन के बीच का रिश्ता इतना अंतरंग लगता है? तो क्या आप उसके अनुरोध से सहमत होने को तैयार हैं? शान किंग लो ने पूछा। बेशक मैं मानूँगा, इतनी अच्छी बात है, मैं क्यों नहीं मानूँगा? देवेश ने सिर हिलाया। यांग यिंग हाओ और अन्य कुलपतियों के चेहरे पीले पड़ गए जब उन्होंने देवेश को बड़ी सतर्कता से देखा। उन्होंने नहीं सोचा था कि वह शान किंग लो द्वारा इतनी आसानी से प्रभावित हो जाएगा। लेकिन जैसे ही वे बोलने वाले थे, देवेश का चेहरा अचानक ठंडा हो गया और उन्होंने कहा, हालाँकि मेरी एक शर्त है। शान किंग लो ने कहा, आप मुझे बता सकते हैं, लेकिन मैं केवल संदेश पहुँचाने के लिए जिम्मेदार हूँ। एन, वापस जाओ और अपने दानव भगवान से कहो, मुझे उसका सिर चाहिए, मेरे ग्रैंड मास्टर को उसके सिर में बहुत दिलचस्पी है, जब तक वह इसे मुझे दे सकता है, मैं उसके साथ सेना में शामिल होने को तैयार हूँ। शान किंग लो की अभिव्यक्ति बिल्कुल नहीं बदली और उसने धीरे से सिर हिलाया, फिर मैं वापस जाऊँगा और आपकी बातें उसे बताऊँगा, लेकिन मुझे संदेह है कि वह सहमत होगा। ऐसा कहते हुए वह शान से खड़ी हुई और बी लुओ के साथ चली गई जैसे कि वह वास्तव में केवल दानव भगवान का संदेश देने के लिए यहाँ आई थी। देवेश को समझाने का कोई प्रयास नहीं कर रही थी। उसके जाने के बाद आठ महान परिवारों के कुलपतियों ने अब राहत की सांस ली, यह समझकर कि देवेश के लिए दानव भगवान के साथ खड़ा होना बिल्कुल असंभव था। दानव भगवान की उत्पत्ति हाई हेवन पवेलियन से हुई थी और तकनीकी रूप से वह देवेश के मार्शल अंकल थे, लेकिन हाई हेवन पवेलियन के संप्रदाय मास्टर लिंग ताइजू दानव लॉर्ड यांग बाई की जान लेने के अलावा और कुछ नहीं चाहते थे। जब तक देवेश और यांग बाई के बीच यह रिश्ता था, उनके लिए सहयोगी बनना असंभव था। यह सब जानकर आठों बूढ़ों ने चुपचाप बहुत आराम किया। तो फिर मेरे चाचा आज मुझसे किस विषय पर चर्चा करना चाहते हैं? देवेश ने आठ कुलपतियों की ओर देखा। यांग यिंग हाओ ने बोलने से पहले एक पल के लिए झिझकते हुए कहा, हमें उम्मीद है कि आप यांग परिवार में वापस आ सकते हैं। आखिरकार आप अभी भी यांग परिवार के सदस्य हैं। आजकल देवेश का घर आठ महान परिवारों और ऐशग्रे क्लाउड इविल लैंड के बीच फंसने से केंद्रीय राजधानी तीन प्रभावों में विभाजित हो गई थी। उनका रवैया अस्पष्ट था, इसलिए स्वाभाविक रूप से आठ महान परिवारों को उम्मीद थी कि देवेश उनके करीब आ सकते हैं।
पिछले महीने देवेश को पूरे ग्रेट हान राजवंश से बहुत से कुलीन लोगों का स्वागत हुआ था, जिनमें दस ट्रांसेंडेंट रियलम मास्टर्स भी शामिल थे। जब तक वह वास्तव में आठ महान परिवारों के साथ एकजुट हो सकता है, उनके लिए ऐशग्रे क्लाउड इविल लैंड के आक्रमण को रोकना मुश्किल नहीं होगा। महान अंकल, मैं वापस नहीं जाऊँगा, देवेश ने सिर हिलाया। क्यों? मेरे हाथों में जो ताकत है, वह मुझे बोलने का अधिकार देती है, लेकिन अगर मैं अभी आपके साथ वापस जाऊँ तो क्या मैं फिर भी आपसे इस तरह बात कर पाऊँगा? देवेश ने व्यंग्य किया। एक बार जब वह यांग परिवार में लौट आया तो उसके हाथों की ताकतें आठ महान परिवारों द्वारा पूरी तरह से समाहित हो जाएँगी। उस समय देवेश कैसी लहरें हिला सकता था? मेरे ग्रैंड मास्टर यांग बाई की जान लेना चाहते हैं, और मैं ऐसा करने में उनकी मदद करने का इरादा रखता हूँ। अपने संप्रदाय का नाम सुधारना एक ऐसी चीज़ है, जिसे करने के लिए मुझे अपनी ताकत पर भरोसा करना होगा। अंकल, अगर मैं यांग परिवार में लौट आऊँ तो क्या आप आठ महान परिवारों का नियंत्रण मुझे सौंप सकते हैं? यदि आप ऐसा कर सकते हैं तो मुझे यांग परिवार में लौटने में कोई आपत्ति नहीं है। असंभव गाँव मो निर्णायक रूप से चिल्लाए, ज़्यादा से ज़्यादा हम आपको कुछ और अधिकार दे सकते हैं, जहाँ तक युद्ध की योजना और तैनाती का सवाल है, अंतिम निर्णय हमें ही करना चाहिए। गाँव मो के विचार में देवेश बहुत छोटा और आवेगी था। इस तरह का आवेग आसानी से उससे गलतियाँ करवा देगा। वह केंद्रीय राजधानी की संपूर्ण नींव को यूँ ही उसे सौंपने की अनुमति कैसे दे सकता है? तो फिर आगे चर्चा की कोई ज़रूरत नहीं है। मुझे मनमाने ढंग से काम करने में सक्षम होना पसंद है। देवेश ने धीरे से अपना सिर हिलाया, यह संकेत देते हुए कि बातचीत के लिए कोई जगह नहीं थी। क्या आप इस पर ज़ोर देते हैं? यांग यिंग हाओ ने पूछा। एन देवेश ने दृढ़ता से सिर हिलाया। यांग यिंग हाओ चिंतन में डूब गए और एक पल की चुप्पी के बाद बोले, मुझे वापस जाकर एल्डर हॉल के साथ इस पर चर्चा करनी होगी। मेरे लिए आपको आठ महान परिवारों की कमान देना असंभव है, लेकिन अगर यह सिर्फ़ यांग परिवार है तो मैं आपकी शर्तों को पूरा करने की कोशिश कर सकता हूँ। भाई यांग गाओमो ने मुड़कर यांग यिंग हाओ को ऐसे देखा जैसे वह मूर्ख हो, उसने कभी नहीं सोचा था कि वह कभी ऐसा कुछ कहेगा। इन कुछ शब्दों का मूलतः अर्थ यह था कि यांग परिवार का स्वामित्व बदलने जा रहा था। कोई एक या दो बार देखने में असफल हो सकता है, लेकिन वह पूरी ज़िंदगी अंधा नहीं रह सकता। देवेश, आप क्या कहते हैं? यांग यिंग हाओ ने अर्थपूर्ण ढंग से पूछा। ग्रेट अंकल ने जो कहा वह सही है, देवेश आत्मविश्वास से मुस्कुराया। यांग यिंग हाओ की बातें सुनने के बाद अन्य सात पितृपुरुष अचानक चिंतन में पड़ गए। अब हम विदा लेंगे, यांग यिंग हाओ ने कहा, और वह खड़ा हो गया। अन्य सात बूढ़े भी उसी तरह खड़े हो गए। उनमें से प्रत्येक ने सामूहिक रूप से अपना सिर हिलाने और आहें भरने से पहले देवेश की ओर एक अजीब नज़र डाली। देवेश के साथ इस संक्षिप्त मुलाकात ने उन्हें सचमुच निराश कर दिया था। बहुत बढ़िया अंकल, देवेश ने अचानक पुकारा, मेरे माता पिता कैसे हैं? आपको चौथे भाई और अपनी माँ के बारे में चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। भले ही यांग परिवार नष्ट हो जाए, मैं उन्हें कोई नुकसान नहीं पहुँचने दूँगा। देवेश ने थोड़ा सिर हिलाया, उसकी अभिव्यक्ति कुछ शांत हुई, बहुत धन्यवाद, ग्रेट अंकल। मुझे यही करना चाहिए, यांग यिंग हाओ ने सिर हिलाया। जब आठ पितृपुरुष हॉल से बाहर निकले तो उन्होंने क्यू यी मेंग और हुओ जिंग चेन को बाहर उनका इंतज़ार करते हुए पाया।
यह स्पष्ट था कि यह यंग लेडी और यंग लॉर्ड उनका इंतजार कर रहे थे। प्रणाम अंकल, क्यू यी मेंग ने अपनी स्थिति के अनुरूप शिष्टाचार प्रदर्शित करते हुए सुरुचिपूर्ण ढंग से झुकाया। दूसरी ओर हुओ जिंग चेन अपनी बाहों को मोड़कर हंसते हुए वहां खड़ा था, जिससे हुओ झेंग की आंखों में एक झुंझलाहट भरी रोशनी चमक उठी। पूरे सेंट्रल कैपिटल में हुओ जिंग चेन शायद एक बड़ी ताकत का एकमात्र यंग लॉर्ड था जिसने इतना अभद्र व्यवहार किया। अरे बेटा, मेरे साथ आओ, पिताजी को तुमसे कुछ कहना है, हुओ झेंग ने हुओ जिंग चेन को चिल्लाया। यह सुनकर हुओ जिंग चेन अर्थपूर्ण ढंग से मुस्कुराया और हुओ झेंग के पीछे पीछे चला गया। दूसरी ओर क्यू शॉ चेंग ने आह भरने से पहले काफी देर तक क्यू यी मेंग को घूरकर देखा। मेंगर, तुम्हारी दृष्टि मेरी दृष्टि से बेहतर है। विरासत युद्ध की शुरुआत से पहले क्यू यी मेंग ने देवेश के सहयोगी बनने के लिए खुद को क्यू परिवार से अलग कर लिया था, जबकि क्यू शॉ चेंग और क्यू जी रो ने यांग परिवार के छठे युवा भगवान यांग शेन का समर्थन करने का फैसला किया था। अंत में यह पता चला कि क्यू ही मेंग की पसंद सही थी। विरासत युद्ध के दौरान देवेश कुछ ही समय में बाकी सब पर हावी हो गए। विरासत युद्ध के अंतिम घंटों में क्यू शॉ चेन ने क्यू यी मेंग और ऑटम रेन हॉल को परिवार में लौटने का आदेश दिया था और अपनी बेटी से कहा था कि वह देवेश के साथ अपने किसी भी रिश्ते को खत्म कर दे। लेकिन तथ्यों ने एक बार फिर साबित कर दिया कि आठ महान परिवारों के साथ जुड़ने की तुलना में देवेश के साथ मजबूती से खड़ा होना अधिक फायदेमंद था। आजकल केंद्रीय राजधानी आंतरिक एवं बाह्य दोनों समस्याओं से ग्रस्त थी। इस बीच क्यू यी मेंग देवेश की हवेली में रहे और उसके दाहिने हाथ के रूप में सेवा करते हुए न केवल क्यू शॉ चेंग को कोई शिकायत नहीं हुई, बल्कि इसके कारण वह गुप्त रूप से खुश हुआ। उन्होंने महसूस किया कि यह सौभाग्य की बात है कि क्यू यी मेंग ने दृढ़ता से देवेश का अनुसरण किया। ऐसा करने में अपने पिता के आदेशों की अवहेलना करने में भी संकोच नहीं किया। उनकी यह बेटी वास्तव में उनसे कहीं अधिक दूर तक और अधिक स्पष्ट रूप से देख सकती थी। क्यू शॉ चेंग अचानक कुछ हद तक बूढ़ा और थका हुआ महसूस करने से खुद को नहीं रोक सका। पिता क्यू यी मेंग की आंखों में चमक आ गई। यह पहली बार था जब उसने क्यू शॉ चेंग को इतनी खुलकर उसकी प्रशंसा करते सुना था। जब वह बच्ची थी तब से अब तक क्यू शॉ चेंग ने कभी भी उसके उत्कृष्ट प्रदर्शन के लिए उसकी प्रशंसा नहीं की थी और इसके बजाय उसने अपना सारा ध्यान क्यू जी रो को क्यू परिवार के उत्तराधिकारी के रूप में विकसित करने पर केंद्रित किया था। ऐसे भी समय थे जब क्यू यी मेंग ने बहुत अच्छा प्रदर्शन किया, जिसके कारण क्यू शॉ चेंग को दयनीय अभिव्यक्ति दिखानी पड़ी, इस तथ्य पर विलाप करते हुए कि वह एक पुरुष नहीं थी। हालांकि अब वह क्यू शॉ चेंग से ऐसी अनफिल्टर्ड प्रशंसा सुन रही थी। क्यू यी मेंग के दिल में दबी कड़वाहट अचानक प्रसन्नता की भावनाओं से बदल गई। तुम्हारे पिता बूढ़े हो रहे हैं। अब से मुझे आपको क्यू परिवार की देखभाल के लिए परेशान करना होगा, क्यू शॉ चेंग ने धीरे से आह भरी। क्यू यी मेंग की खूबसूरत आंखें नम हो गईं और उसने धीरे से अपना निचला होंठ काटा। पिताजी अभी भी काफी छोटे हैं। मैं अब जवान नहीं हूं। क्यू शॉ चेंग अचानक हंसे और अपने साथी कुलपतियों की ओर देखने लगे। वे भी अब युवा नहीं रहे। कांग रुई, मेंग पिंग और अन्य कुलपतियों के चेहरे इन शब्दों पर हिंसक रूप से हिल गए। दूसरी ओर हुओ झेंग और हुओ जिंग चेन दोनों कुछ देर तक फुसफुसाते रहे। कोई भी यह नहीं सुन सका कि वे दोनों क्या चर्चा कर रहे थे। लंबे समय के बाद हुओ झेंग ने बस जोर से आह भरी। ओल्ड मैन, हुओ जिंग चेन ने अचानक गंभीर अभिव्यक्ति दिखाई और हुओ झेंग के कंधों को थपथपाया। आपको पद छोड़ना चाहिए और सेवानिवृत्त जीवन का आनंद लेना चाहिए। अब पारिवारिक राजनीति और युद्ध के मैदान में इधर उधर भागने की चिंता करने की जरूरत नहीं है।
तब आपके पास कुछ और मैडमों को ढूँढने और मुझे एक छोटा भाई देने के लिए समय और ऊर्जा होगी। मेरी पहले से ही बहुत सारी बहनें हैं, जब उन सभी की शादी होने लगेगी तो उनका दहेज हमारे हुओ परिवार पर एक गंभीर बोझ बन जाएगा। बदमाश। वो झेंग ने हुओ जिन चेन के सिर पर तमाचा मारा और चिल्लाया, तुम्हें अपने पिता से ऐसे शब्द बोलने की हिम्मत है। वो जिन चेन ने अपना सिर रगड़ा और मुस्कुराया, ज़ाहिर तौर पर इस डांट की परवाह नहीं की और जारी रखा, मैं यह आपके भले के लिए कह रहा हूँ। यदि आप युद्ध के मैदान में रहना जारी रखते हैं तो वो परिवार वास्तव में केवल मेरे उत्तराधिकारी के रूप में समाप्त हो जाएगा। आप अभी भी युवा और स्वस्थ हैं, इसलिए बिस्तर पर आपकी ताकत अभी कम नहीं होनी चाहिए। तुम्हें अपने पास मौजूद समय का सदुपयोग करना होगा। क्या तुम चाहते हो कि मैं तुम्हें कुछ तरकीबें सिखाऊं? अपना मुँह बंद करो, तुम निसंतान पुत्र हो, हुओ झेंग गुस्से से दहाड़ने लगा। वो जिंग चेन ने अचानक अपनी कर्कश मुस्कान पर काबू पा लिया और गंभीरता से कहा, बूढ़े आदमी, शायद मैं हुओ परिवार का कार्यभार संभालने के लिए उपयुक्त नहीं हूँ, लेकिन मेरा मानना है कि देवेश के साथ मेरी दोस्ती के साथ मुझे पितृसत्ता के पद पर बैठाना संभव नहीं होगा। मेरे हुओ परिवार के भविष्य के विकास के लिए कोई नुकसान है। वो झेंग ने उदास होकर उसकी ओर देखा और ठंडे स्वर में कहा, अपने आप से ऐसा कोई तरीका नहीं है जिससे आप इस स्थिति को इतनी स्पष्ट रूप से देख सकें। आपको किसने निर्देशित किया? क्यू यी मेंग हुओ जिंग चेन पूरी तरह से बेशर्मी से मुस्कुराया। आंकड़े, वह छोटी लड़की आप में से बाकी लोगों की तुलना में कहीं अधिक प्रतिभाशाली है। हुओ झेंग ने क्यू यी मेंग पर नजर डाली और उदास होने से खुद को नहीं रोक सका। ऐसा क्यों था कि उनकी सभी बेटियों में से कोई भी क्यू यी मेंग से तुलना नहीं कर सकती थी? वह बूढ़ी लोमड़ी क्यू शॉ चेंग की बेटी बहुत डरावनी थी। वह स्पष्ट रूप से वर्तमान स्थिति को पूरी तरह से समझ चुकी थी और इस परिणाम का अनुमान लगा चुकी थी। देवेश सेंट्रल कैपिटल आठ ग्रेट फैमिलीज के साथ काम करने के इच्छुक नहीं थे क्योंकि वह उस शक्ति को जाने नहीं देना चाहते थे जिसे हासिल करने के लिए उन्होंने बहुत मेहनत की थी। दूसरी ओर आठ महान परिवारों के कुलपिता स्वाभाविक रूप से उसके अधीन होने को तैयार नहीं होंगे। यदि वे वास्तव में देवेश जैसे कनिष्ठ को सभी अधिकार सौंप देते तो क्या आठ महान परिवार हँसी का पात्र नहीं बन जाते? और तो और आठ महान परिवारों के कुलपतियों की उनकी पीढ़ी ने भी उनके प्रति दुर्भावनापूर्ण व्यवहार किया था। हालाँकि यदि पितृसत्ता का पद बदलना था तो सब कुछ ठीक होगा, खासकर यदि यह पद युवा पीढ़ी के सदस्यों द्वारा ग्रहण किया गया था क्योंकि उनमें से कई ने देवेश के साथ बातचीत की थी और उनके साथ व्यवहार करने के आदी थे। उदाहरण के लिए, एक बार जब हुओ परिवार और क्यू परिवार क्रमशः हुओ जिंग चेन और क्यू यी मेंग को विरासत में मिले तो वे उचित रूप से देवेश के साथ सहयोग कर सकते थे। जबकि अन्य यंग लॉर्ड्स की देवेश से ज्यादा दोस्ती नहीं थी, वे सभी युवा पीढ़ी के सदस्य थे। उनके अपने विचार अधिक सीधे और ईमानदार होंगे। यदि उनके मन में कोई विरोधी विचार है तो वे बैठकर बात करेंगे। सिलाविन मूल रूप से वह यह कहना चाह रहे हैं कि वे एक दूसरे के खिलाफ साजिश नहीं रचेंगे। ऐसा लग रहा था कि यह सब कॉस्मेटिक बदलावों से ज्यादा कुछ नहीं है, लेकिन अब यह सब अपरिहार्य हो गया है। जब तक निश्चित रूप से आठ महान परिवारों ने देवेश की हवेली से मदद नहीं लेने का फैसला किया। आठ महान परिवारों के कुलपिता भारी भावों के साथ चले गए, जबकि क्यू यी मेंग और हुओ जिन चेन ने उन्हें हवेली से बाहर देखा।
एक बार फिर सब कुछ शांत हो गया। जब से देवेश की हवेली ने आकाश में उड़ान भरी और अपनी असाधारण ताकत का प्रदर्शन किया, तब से ऐशग्रे क्लाउड इविल लैंड की सेनाएँ काफ़ी कानून का पालन करने वाली हो गई थीं, जबकि आठ महान परिवारों ने उनके साथ परेशानी खोजने की पहल नहीं की। यद्यपि देवेश अधिक अमर असेंशन मास्टर्स को मारने का अवसर ढूंढना चाहता था, लेकिन ऐसे अवसर कभी नहीं आए, इसलिए वह केवल हार मान सकता था और हवेली के अंदर सुयान के साथ शांतिपूर्वक दोहरी खेती कर सकता था। हालाँकि उनकी खेती की प्रगति अब उतनी तेज नहीं थी, लेकिन यह वास्तव में अधिक स्थिर थी, जिससे उन्हें अपनी नींव को बेहतर ढंग से मज़बूत करने की अनुमति मिली, जिससे उन्हें भविष्य में लाभ होगा। देवेश की हवेली में शरण लेने वाली महान ताकतें भी यथास्थिति के साथ काफ़ी सहज थीं। वे आठ महान परिवारों को राहत प्रदान करने के लिए केंद्रीय राजधानी में आए थे, लेकिन उनमें से कोई भी ऐशग्रे क्लाउड इविल लैंड के साथ परेशानी खोजने के लिए उत्सुक नहीं था और इस सुरक्षित वातावरण में चुपचाप खेती करने से बहुत खुश थे। कुछ दिनों बाद आठ महान परिवारों के कुलपतियों ने एक बार फिर देवेश से मुलाकात की और उनके लिए समाचार लाए जिससे वह बहुत संतुष्ट हुए। क्यू शॉचेंग आधिकारिक तौर पर क्यू परिवार की सबसे बड़ी बेटी क्यू ही मेंग को पितृसत्ता का पद सौंप देंगे और उन्हें हैंडओवर समारोह की तैयारी के लिए क्यू परिवार के अस्थायी निवास पर लौटने का आदेश दिया। उसी समय हुओ झेंग भी अपना पितृसत्ता का पद हुओ जिंग चेन को सौंप देगा। मेंग Shi ping अपना पितृसत्ता का पद मेंग शान यी को सौंप देंगे। लियू चुक्वान अपना पद लियू किंग याओ को सौंप देंगे। कांग रुई का पद कांग जियान को सौंपा जाएगा। गाँव मो गाँव परिवार के कुलपति का पद गाँव रंग जियान को सौंप देंगे। ये कुआंग रेन का कुलपति पद ये जिंगली के पास आ जाएगा। गंभीर महान परिवारों के कुलपतियों के सभी पद सामूहिक रूप से बदल गए थे। इन नए कुलपतियों में से मेंग शान यी और लियू किंग याओ देवेश के पुराने परिचित थे। दूसरी ओर देवेश कांगजियान, गाओ रंगजियान और ये जिंगली से परिचित नहीं थे, लेकिन उन्होंने यह मान लिया था कि वे अपने अपने परिवारों की युवा पीढ़ी के नेता हैं। हालाँकि केंद्रीय राजधानी में अराजकता अभी तक सुलझी नहीं थी और ऐशग्रे क्लाउड इविल लैंड अभी भी उत्तर में अपने गढ़ों से दक्षिणी भूमि पर लालच से नज़र रख रहा था। इतने सारे पितृसत्तात्मक पदों का उत्तराधिकार आठ महान परिवारों के लिए एक बड़ी बात थी, इसलिए जब समारोह की बात आई तो उन्होंने कोई उपेक्षा नहीं दिखाई। बेशक बहुत भव्य और आयोजन करना असंभव था, लेकिन फिर भी उन्होंने एक स्वीकार्य सीमा के भीतर जो कुछ भी कर सकते थे, किया। ऐसा दृश्य दर्ज इतिहास में पहले कभी नहीं हुआ था। सभी महाशक्तियाँ सामूहिक रूप से नेताओं को बदलने जा रही थीं और आने वाले सभी कुलपति वास्तव में युवा पीढ़ी के जूनियर थे। हालाँकि स्थिति ने उन्हें ऐसा करने के लिए मजबूर किया, इसलिए सेंट्रल कैपिटल के सुपर परिवारों के पास आगे बढ़ने के अलावा कोई अन्य विकल्प नहीं था। एक बार जब इन जूनियर्स ने पितृसत्ता का पद संभाल लिया तो केंद्रीय राजधानी की सभी सेनाएँ देवेश की हवेली के साथ इकट्ठा हो गईं और लोहे का एक ठोस टुकड़ा बन गईं। यांग परिवार के बारे में क्या? पितृसत्ता कौन बनने जा रहा है? यांग यिंग हाओ से अचानक पूछने से पहले देवेश ने आठ कुलपतियों की बातें सुनी। यांग यिंग हाओ ने हल्की सी मुस्कुराहट दिखाते हुए पूछा, क्या आपको लगता है कि आपके अलावा कोई भी उस पद पर बैठ सकता है?
अन्य सात बूढ़े भी इस भावना से गहराई से सहमत हुए और सिर हिलाया। उन सभी को अपने पद अपने वंशजों को सौंपने के लिए मजबूर किया गया ताकि वे आसानी से देवेश के साथ गठबंधन बना सकें। यदि देवेश को यान परिवार के पितृसत्ता का पद विरासत में नहीं मिला होता तो उनके बीच संबंध फिर से अस्पष्ट हो जाते। हालाँकि देवेश ने धीरे से अपना सिर हिलाया, मैं यान परिवार का मुखिया नहीं बनूँगा। महान अंकल, मुझे यह बात आपको विरासत युद्ध के दौरान बतानी चाहिए थी। क्या आप यह बात गंभीरता से कह रहे हैं? यांग यिंग हाओ आश्चर्यचकित होने से खुद को नहीं रोक सकी। उन्होंने वास्तव में देवेश को यह कहते हुए सुना था कि वह केवल अपने संप्रदाय के नाम को सुधारने के लिए विरासत युद्ध में भाग ले रहे थे और उन्हें पितृसत्ता की स्थिति में कोई दिलचस्पी नहीं थी। हालाँकि यांग यिंग हाओ ने हमेशा सोचा था कि वह सिर्फ़ एक मोर्चा बना रहा था और उसने यह उम्मीद नहीं की थी कि वह वास्तव में यान परिवार का मुखिया नहीं बनना चाहता था। देवेश की वर्तमान खेती और उनके पीछे उनके सहयोगियों की ताकत को देखते हुए जब तक उन्होंने सिर हिलाया, यान परिवार में कोई भी उनके पितृसत्ता बनने पर कोई आपत्ति नहीं उठाएगा। देवेश ने दृढ़ता से कहा, स्वाभाविक रूप से मैं गंभीर हूँ। कुलपति होना बहुत थकाऊ है, मुझे इसमें कोई दिलचस्पी नहीं है। लेकिन अभी आप जिस ताकत को समझ रहे हैं, वह पहले से ही पूरे यान परिवार से ज़्यादा मज़बूत है। आपके लिए यह अजीब होगा कि आप पितृसत्ता के पद पर न बैठें, फिर भी पितृसत्ता से अधिक शक्ति का प्रयोग करें। जब यह संकट समाप्त हो जाएगा तो मेरे सहयोगी तितर बितर हो जाएँगे और अपने अपने संप्रदायों और परिवारों में वापस चले जाएँगे, लेकिन अगर मैं पितृसत्ता बन जाता हूँ तो इसका मतलब है कि मुझे जीवन भर उस पद को ग्रहण करना होगा। मैं मूर्ख नहीं हूँ, मैं यान परिवार द्वारा इस तरह कैसे बंधा रह सकता हूँ? देवेश ने सिफारिश करने से पहले एक पल के लिए इसके बारे में सोचा। मुझे लगता है कि यह बेहतर होगा यदि आप बिग ब्रदर या सेकेंड ब्रदर को पितृसत्ता बनने दें, खासकर सेकेंड ब्रदर को। मुझे लगता है कि वह यह भूमिका निभाकर बहुत खुश होंगे। यांग झाओ वास्तव में पितृसत्ता बनकर खुश होंगे और उनके पास इस काम के लिए उपयुक्त योग्यता और क्षमता भी है, लेकिन आपके अस्तित्व को नजरअंदाज नहीं किया जा सकता है। यांग यिंगहाओ ने अपना सिर हिलाया, आपकी रोशनी बहुत तेज है। चूँकि यांग परिवार में आप हैं, इसलिए किसी और के लिए पितृसत्ता बनना असंभव है। जहाँ तक यांग झाओ की बात है, ऐसा होना नीति में नहीं है। यांग यिंग हाओ को भी अपने बेटे के लिए कुछ अफसोस हुआ। यदि देवेश इतना विस्मयकारी नहीं होता तो यांग झाओ निश्चित रूप से पितृसत्ता के लिए एक अच्छा उम्मीदवार होता, यांग वेई से भी अधिक। यांग वेई एकांत प्रिय व्यक्ति थे और साधना के प्रति जुनूनी थे, ऐसा व्यक्ति पितृसत्ता बनने के लिए उपयुक्त नहीं था। इस पद को अस्वीकार करने में जल्दबाजी न करें, यांग यिंग हाओ थोड़ा मुस्कुराए, याद है मैंने तुम्हें पहले क्या बताया था। हम यांग परिवार का कुलपति बनने के भी अपने फ़ायदे हैं। अन्य सात कुलपतियों ने तुरंत यांग यिंग हाओ की ओर देखा। ऐसा लगता है कि उन्हें भी इस बात का थोड़ा बहुत अंदाज़ा था कि वह क्या बोल रहा है, उनमें से हर एक थोड़ी ईर्ष्यालु दृष्टि दिखा रहा था। देवेश ने ध्यान से याद किया और सिर हिलाया, यांग यिंग हाओ ने वास्तव में उससे पहले इस बारे में कुछ कहा था। प्रत्येक यांग परिवार का कुलपति एक अमर अमर उद्गम सीमा स्वामी क्यों है? यांग यिंग हाओ ने अर्थपूर्ण ढंग से मुस्कुराते हुए कहा, क्योंकि यांग परिवार के कुलपति को एक विशेष अवसर दिया जाता है, जो केवल इस पद पर बैठने वाले को ही उपलब्ध होता है।
जब तक आप पितृसत्ता का पद स्वीकार करते हैं, आपको पता चल जाएगा कि यह अवसर क्या है। उसकी बात सुनकर देवेश के चेहरे के भाव तो नहीं बदले, वहीं कमरे में मौजूद बाकी सात लोगों की साँसें तेज हो गईं। उन्होंने यांग परिवार के इस रहस्य के बारे में केवल अफवाह सुनी थी, लेकिन यह नहीं जानते थे कि यह तथाकथित अवसर क्या था। महान अंकल, क्या यह मुझे लाभ का लालच देने का आपका तरीका है? देवेश मुस्कुराया। यह है, यांग यिंग हाओ ने इनकार नहीं किया। वह जानता था कि देवेश ऐसा व्यक्ति है जो घाटा सहने से इनकार करता है और पर्याप्त लाभ होने पर ही आगे बढ़ता है। उसे विश्वास नहीं था कि यांग परिवार का यह रहस्य उसे हिला नहीं पाएगा। क्या आप मुझे कुछ और बता सकते हैं? देवेश को सचमुच कुछ कुछ दिलचस्पी थी। यांग यिंग हाओ मुस्कुराए और अपना मुँह खोला। देवेश के हाव भाव बदल गए, उसके चेहरे पर एक सुखद आश्चर्य झलकने लगा। अन्य सात कुलपतियों ने अपने कान खड़े कर लिए और देवेश और यांग यिंग हाओ के बीच मौन संचार को देखने लगे। हालाँकि वे कही गई किसी भी बात को समझने में असमर्थ थे, जिससे उनकी जिज्ञासा और भी प्रबल हो गई। मैं इस जानकारी से कुछ हद तक प्रलोभित हूँ, लेकिन ग्रेट अंकल, मैं वास्तव में पितृसत्ता नहीं बनना चाहता, देवेश ने अपनी भौहें हल्की सी सिकोड़ ली। यांग परिवार का भविष्य आपके द्वारा बनाया जाएगा। यांग यिंग हाओ की अभिव्यक्ति गंभीर हो गई क्योंकि उन्होंने गंभीरता से कहा, केंद्रीय राजधानी के आठ महान परिवारों ने कई पीढ़ियों तक संघर्ष किया है। फिर भी वे केवल अपने वर्तमान स्तर तक ही विकसित हो पाए हैं। ऐशग्रे क्लाउड इविल लैंड ने चौतरफा हमला शुरू कर दिया है, जिसके परिणामस्वरूप हमारे आठ महान परिवार उनका विरोध करने में असमर्थ हो गए हैं और केंद्रीय राजधानी का आधा हिस्सा दुश्मन के हाथों में पड़ गया है। यह मेरे आठ महान परिवारों की प्रतिष्ठा पर एक अविश्वसनीय रूप से शर्मनाक दाग है। लेकिन आप केवल दो वर्षों के लिए यांग परिवार में लौटने के बाद पहले से ही आठ महान परिवारों में से किसी एक से भी बड़ी ताकत बना चुके हैं। आपकी हवेली सचमुच इस दुनिया की सबसे बड़ी ताकत है। मुझे यह कहना होगा कि यांग परिवार का नेतृत्व करने के लिए आप किसी भी अन्य की तुलना में अधिक उपयुक्त हैं। यदि आप नहीं होते तो क्या आपको लगता है कि हम बूढ़े लोग अपरिपक्व बच्चों के समूह के लिए अपने पितृसत्ता के पदों को सौंपने के लिए आश्वस्त महसूस करेंगे? ऐसा नहीं है कि उन्हें अपने बच्चों की चिंता नहीं है, बल्कि उन्हें आप पर भरोसा है। कमरे में मौजूद सातों अन्य बूढ़ों ने चुपचाप सिर हिलाया। उनकी सभी अभिव्यक्तियाँ देवेश के प्रति प्रबल उम्मीदों से भरी थीं, जिनमें थोड़ी सी भी अवमानना नहीं थी। देवेश के चेहरे पर मजबूरी भरी मुस्कान थी। जब उन्हें आठ महान परिवारों का दुश्मन करार दिया गया था तो उन्होंने इस बात की परवाह नहीं की थी कि उनका अस्तित्व भी रहेगा या नहीं, लेकिन अब उन सभी ने उनके प्रति इतनी बड़ी ईमानदारी दिखाई है, जिससे उन्हें कुछ हद तक शर्मिंदगी उठानी पड़ी है। भले ही उन्होंने उसके खिलाफ जो भी चालें और योजनाएँ अपनाई हों, आठ महान परिवार अभी भी अनगिनत वर्षों से ऐशग्रे क्लाउड इविल लैंड के खिलाफ सुरक्षा कवच बने हुए थे, इसके लिए वे कम से कम कुछ श्रेय के पात्र थे। महान अंकल, मैं आपकी उम्मीदों को निराश नहीं करूँगा, देवेश ने ईमानदारी से उत्तर दिया। वर्तमान स्थिति को ध्यान में रखते हुए मैं कुछ समय के लिए यांग परिवार की कमान संभालूँगा और इस घटना के बाद मैं सबसे बड़े भाई या दूसरे को सत्ता सौंप दूँगा। भाई, मेरा भविष्य न तो यांग परिवार में है, न ही केंद्रीय राजधानी में। मेरी यात्रा यहीं खत्म नहीं होती। देवेश की निगाहों में लालसा और उम्मीद की झलक दिख रही थी। जब मैंने यह कहा तो शायद आप मुझ पर विश्वास नहीं करेंगे, लेकिन मेरा मानना है कि वहां मजबूत कृषक, मजबूत संप्रदाय, मजबूत परिवार हैं।
उनकी तुलना में आठ महान है परिवार कुछ भी नहीं है, मुझे डर है। कम से कम देवेश को पता था कि जल आत्मा मंदिर एक संप्रदाय है जो शुई लिंग जैसे गुरु को पैदा कर सकता है। आठों कुलपतियों के चेहरे पर आश्चर्य के भाव थे और वे जल्दी जल्दी नजरें बदल रहे थे। ऐसा लग रहा था कि वे देवेश के शब्दों का अर्थ समझने में बिल्कुल भी सक्षम नहीं थे। इस संसार में आठ महान परिवारों से अधिक शक्तिशाली कौन सी शक्ति हो सकती है? यहाँ तक कि ऐशग्रे क्लाउड एविल लैंड, जो वास्तव में छह अलग अलग डोमेन का एक ढीला गठबंधन था, उनकी ताकत के बराबर ही थी। अच्छे से यांग यिंग हाओ ने धीरे से सिर हिलाने से पहले एक पल के लिए झिझकते हुए कहा, आप अधिक महत्वाकांक्षी हैं, स्वाभाविक रूप से मैं आपको रोकने की कोशिश नहीं करूँगा। इस समय के दौरान आप अस्थायी रूप से यांग परिवार के संरक्षक का पद ग्रहण करेंगे। देवेश ने हल्के से सिर हिलाया, चूँकि मैं केवल अस्थायी रूप से कार्यभार संभालूँगा, इसलिए औपचारिक हैंडओवर समारोह की कोई आवश्यकता नहीं है। यांग यिंग हाओ ने आह भरी और अब उसे मजबूर करने की कोशिश नहीं की, चुपचाप वास्तविकता को स्वीकार कर लिया। केंद्रीय राजधानी के आठ महान परिवार एक साथ कुलपतियों को बदल रहे थे। जब यह खबर सामने आई तो इसने दुनिया को हिलाकर रख दिया। विशेष रूप से जो लोग केंद्रीय राजधानी में रह गए, उनमें से कई काफी समय तक स्तब्ध थे। सात महान परिवार पितृसत्ता का पद सौंपने के लिए आधिकारिक उत्तराधिकार समारोह आयोजित करेंगे। जहाँ तक यांग परिवार की बात है, केवल एक उद्घोषणा में यह घोषणा की गई थी कि देवेश अस्थायी तौर पर पितृसत्ता की भूमिका निभाएँगे। इस तरह के समारोहों को आमतौर पर प्रत्येक संबंधित परिवार में सबसे बड़ी घटनाओं के रूप में माना जाता है, लेकिन आजकल आसपास बहुत सारे ऐशग्रे क्लाउड इविल लैंड मास्टर्स के साथ सात परिवारों ने केवल एक ही समारोह की मेजबानी करने का फैसला किया, जहाँ सभी सात नए पितृसत्ता शामिल होंगे। उनके पदों पर शामिल किया गया। इस तरह ऐशग्रे क्लाउड इविल लैंड की किसी भी आक्रामकता से बचाव करना आसान होगा। सौभाग्य से ऐशग्रे क्लाउड इविल लैंड सेना हाल ही में अपने कार्यों में अधिक संयमित हो गई थी, इसलिए सात परिवार जल्दबाजी में इस भव्य समारोह की व्यवस्था करने में सक्षम थे। फिलहाल सुरक्षा का जिम्मा देवेश की हवेली के कई ताकतवर आकाओं को सौंप दिया गया। देवेश के घर में रक्षा का कार्यभार संभालने वाले कई मास्टरों के एकत्र होने से चीजें व्यवस्थित तरीके से आगे बढ़ी। समय तेजी से बीत गया और तीन दिन बाद यांग यिंगफेंग और डोंग सुझू देवेश की हवेली में पहुँचे। उनके आगमन की खबर पाकर देवेश जल्दी से अपने माता पिता का स्वागत करने के लिए बाहर चला गया। सुयान भी शर्म से देवेश के पास चली गई, उसका चेहरा हल्का सा शर्मा रहा था। यांग यिंगफेंग और डोंग सुझू दोनों अनुभवी वयस्क थे और जब उन्होंने सुयान की शर्मीली उपस्थिति देखी तो वे तुरंत उसके और देवेश के बीच के रिश्ते को समझ गए। डोंग सुझू ने तुरंत सुयान को पास की मेज पर खींच लिया और सुंदर बर्फ परी से परिचित होने के लिए तैयार हो गई जो उसकी भावी बहू थी। इस बीच यांग परिवार के चौथे मास्टर ने चुपचाप देवेश को एक बड़ा अंगूठा दिया, लेकिन कुछ हद तक ईर्ष्यापूर्ण मुस्कुराहट के साथ। आंटी, दरअसल उनके साथ एक और भी है। सुयान ने अचानक डोंग सुझू से फुसफुसाया। दूसरा डोंग सुझू ने सुना और खुद ही मुस्कुराया और एक बड़ी मुस्कान के साथ उसने सुयान को सांत्वना देते हुए कहा, निश्चिंत रहो, मैं अपने उस छोटे कमीने बेटे को अच्छी तरह से पढ़ाऊँगी। हम यह सोचकर कि अब वह थोड़ा मजबूत हो गया है, वह वास्तव में खुद को खूबसूरत महिला के साथ घेरने की हिम्मत करता है।
जाहिर है उसने सोचा कि सुयान को ईर्ष्या हो रही थी। कोई जरूरत नहीं है, सुयान ने तुरंत हाथ हिलाया। यह सिर्फ इतना है कि जूनियर सिस्टर काफी शर्मीली है और खुद से बाहर आने में कुछ हद तक शर्मिंदा है। इसके अलावा जूनियर ब्रदर ने कभी भी उसे चीजें स्पष्ट नहीं की, ऐसे महत्वपूर्ण मामलों में देरी की जिससे वह अनिश्चित हो गई। इसलिए डोंग सुझू ने कुछ भ्रमित भाव से सुयान की ओर देखा। यानर, तुम्हारा मतलब यह है? मैं चाहूंगा कि वह आएं और अंकल और आंटी से मिलें, सुयान ने दृढ़ता से उत्तर दिया। डोंग सुझू गुप्त रूप से आश्चर्यचकित था। उसने सुयान के इतने दयालु होने की उम्मीद नहीं की थी। उसने एक क्षण बाद ही जवाब दिया, जब तक आपको कोई आपत्ति नहीं है, मैं स्वाभाविक रूप से उससे मिलना और बातचीत करना चाहूंगी। फिर मैं उसे ले आऊंगी, सुयान ने मुस्कुराते हुए कहा। उसका शरीर एक झटके में गायब हो गया। माँ, सुयान कहाँ जा रही है? देवेश अपने पिता के साथ पास में ही बात कर रहा था, तभी उसने अचानक सुयान को भागते हुए देखा तो उसने उत्सुकता से पूछा। हम डोंग सुझू ने तिरस्कारपूर्वक नाक में दम कर दिया, जिससे देवेश असमंजस में अपना सिर खुजलाने लगा। इसके तुरंत बाद सुयान जिया निंग चांग को अपने पास ले आई। उसके गालों पर गहरा लाल रंग चमक आया क्योंकि उसने सुयान के बगल में बैठने से पहले यांग परिवार के चौथे मास्टर और उसकी पत्नी का विनम्रता से स्वागत करने की पूरी कोशिश की, जहां वह फिर कठोर हो गई और गतिहीन। ऐसा तभी हुआ जब डोंग सुझू ने उससे एक सवाल पूछा तो उसने शर्म से जवाब दिया। इन दो युवा लड़कियों को अच्छी तरह से देखने के बाद डोंग सुझू पूरी तरह से संतुष्ट हो गया। एक बर्फ परी और एक मासूम सुंदरी, इन दोनों की भावना प्राप्त करना उसके बेटे का अत्यंत सौभाग्य था। यांग परिवार के चौथे मास्टर को अपने बेटे की अच्छी किस्मत से गहरी ईर्ष्या थी, लेकिन वह सख्त चेहरा दिखाने में कामयाब रहे। कयर, आप इन दो लड़कियों के साथ अन्याय नहीं कर सकते। जल्द ही एक तारीख तय करें और चीजों को आधिकारिक बनाएं। दूसरी ओर देवेश ने हंसते हुए कहा, कोई जल्दी नहीं है, हम सभी अभी भी युवा हैं। आप युवा हो सकते हैं, लेकिन आपके माता पिता अब नहीं हैं, यांग यिंगफेंग ने तर्क दिया। कौन बूढ़ा है? माँ को देखो, जब वह सुयान और छोटी वरिष्ठ बहन के साथ बैठती है तो ऐसा लगता है जैसे वे तीन बहनें हों। देवेश मुस्कुराया और एक तरफ देखा, उसका दिल गर्मजोशी से भर गया। सिलाविन, यह निर्लज्ज कमीना। वास्तव में डोंग सुझू को ऐसी तारीफ सुनना सबसे ज्यादा पसंद था। निश्चित रूप से यह है, देवेश ने चापलूसी करने में संकोच नहीं किया। अच्छा अच्छा, तो अब से हम तीनों बहनें हैं। डोंग सुझू बहुत उत्साहित था और उसने सुयान और जिया निंग चांग को करीब खींच लिया। सुयान और जिया निंग चांग के खूबसूरत चेहरे दोनों कुछ अजीब हो गए क्योंकि वे आश्चर्य से डोंग सुझू को देखने लगे। इस बीच यांग परिवार के चौथे मास्टर और देवेश का चेहरा काला पड़ गया। यांग यिंगफेंग ने जल्दी से समझाया, तुम्हारी माँ अक्सर कुछ आवेगपूर्ण बातें कहती हैं, ऐसे समय में उन पर ध्यान देने की जरूरत नहीं है। आज पापा किस मामले में यहाँ आए हैं? सुयान और उसकी छोटी वरिष्ठ बहन को बहुत अधिक शर्मिंदगी सहन करने से बचाने के लिए देवेश ने भी विषय बदलने का अवसर लिया। यांग यिंगफेंग ने हल्के से खांसते हुए कहा, आप महान अंकल चाहते हैं कि आप वापस जाएं। यांग परिवार में वापस? ए देवेश की भौहें सिकुड़ गईं। कब? जितनी जल्दी हो उतना अच्छा। मैं समझता हूं, देवेश ने थोड़ा सिर हिलाया। क्या ग्रेट अंकल ने बताया कि वह क्यों चाहते हैं कि मैं तुरंत वापस आऊं? उन्होंने बहुत कुछ नहीं बताया, केवल मुझसे कहा कि यह एक महत्वपूर्ण मामला है और जब आप यांग परिवार में लौटेंगे तो वह आपको समझाएंगे। अगर ऐसी बात है।
तो मैं तुरंत चला जाऊँगा, देवेश ने कहने से पहले एक पल सोचा, कृपया यहाँ थोड़ा इंतजार करें, मुझे पहले कुछ व्यवस्था करनी होगी। हवेली के अंदरूनी हिस्से में जाते हुए देवेश ने सभी को सूचित किया कि वह यांग फैमिली कंपाउंड में लौट रहा है। क्यू मेंग और हुओ जिंग चेन अब घर में नहीं थे, वे परिवार के मुखिया के रूप में अपना नया पद संभालने की तैयारी के लिए अपने अपने परिवारों में लौट आए थे, इसलिए देवेश अब केवल लिंग ताईजू और मेंग वू या को ही घर की देखभाल करने दे सकते थे। युवा मास्टर, पुराने नौकर को निंदक होने के लिए दोष न दें, लेकिन यांग परिवार इतनी उत्सुकता से आपको वापस लौटना चाहता है, क्या आप निश्चित हैं कि उनका कोई गुप्त उद्देश्य नहीं है? बूढ़ा दानव अचानक सतर्क हो गया। कोई बात नहीं, देवेश ने अपना सिर हिलाया, चूँकि मैं दानव भगवान का विरोध करने में उनके साथ शामिल होने के लिए सहमत हो गया, इसलिए उनके पास अब मेरे खिलाफ कार्रवाई करने का कोई कारण नहीं है। युवा मास्टर को लापरवाह नहीं होना चाहिए, बूढ़ा दानव उदास होकर मुस्कुराया, आठ महान परिवार अधिपतियों के रूप में कार्य करने के आदि हैं, फिर भी अब आपने उन्हें अनिवार्य रूप से गुर्गे बनने के लिए मजबूर कर दिया है। मुझे डर है कि ऐसे बहुत कम लोग होंगे जिन्हें आपसे शिकायत होगी। जब तक यंग मास्टर के साथ कोई दुर्घटना होती है, इस घर में एकत्रित शक्ति भंग हो जाएगी। यदि ऐसा होता है तो आठ महान परिवार निश्चित रूप से स्थिति का फायदा उठाने की कोशिश करेंगे। और तुम्हें अपनी सतर्कता कम नहीं करनी चाहिए। मेंग वू या भी एक बार के लिए ओल्ड डेमन से सहमत हो गई। अगर वे वास्तव में ऐसा करते तो यह बहुत अदूरदर्शी होता। उस समय मेरे पास कहने के लिए कुछ नहीं होगा। देवेश ने व्यंग्य किया। ऐशग्रे क्लाउड इविल लैंड द्वारा केंद्रीय राजधानी के लिए उत्पन्न खतरे से अभी तक निपटा नहीं जा सका है। यदि आठ महान परिवारों को इस बिंदु पर और अधिक आंतरिक विवाद शुरू करना था, केवल इस बात पर विचार करना कि अपने लिए सबसे अधिक लाभ कैसे प्राप्त किया जाए, तो उनके लिए इस दुनिया में बने रहने का कोई कारण नहीं था। किसी भी स्थिति में पुराना नौकर आपका साथ देगा, बूढ़े दानव ने जल्दी से कहा। देवेश ने उसकी ओर देखा और लापरवाही से कहा, एन, बहुत अच्छा। उन्हें लगा कि आठ महान परिवार अब इतने मूर्ख नहीं होंगे क्योंकि चीजें इस बिंदु तक पहुँच गई हैं। पितृसत्तात्मक पदों का युवा पीढ़ी के सदस्यों को हस्तांतरित होना भी एक तथ्य था। मौजूदा संकट का सामना करते हुए ऐसा लग रहा था कि आखिरकार उन्होंने समझदारी से काम लेने का फैसला किया है। इसके साथ ही देवेश को ऐसा महसूस हुआ कि आठ महान परिवारों के लिए अभी भी कुछ आशा है, शायद मूर्खता को ठीक करने की दवा वास्तव में मौजूद थी। इस युद्ध में शामिल होने का उसका मूल उद्देश्य सिर्फ इसलिए था क्योंकि वह मारे गए अमर असेंशन बाउंड्री मास्टर्स की शेष आध्यात्मिक ऊर्जा का लाभ उठाना चाहता था। लेकिन अब जब अनिवार्य रूप से कोई लड़ाई नहीं लड़ी जा रही थी, तो उसे एक महत्वपूर्ण मोड़ खोजने की जरूरत थी और आठ महान परिवारों को अपने घर में विलय करना उसके लिए उपलब्ध सबसे अच्छा विकल्प था। यांग परिवार केंद्रीय राजधानी के ठीक दक्षिण में स्थित था, इसलिए ऐशग्रे क्लाउड इविल लैंड के आक्रमण के दौरान यांग परिवार के क्षेत्र में सब कुछ क्षतिग्रस्त नहीं हुआ था। एकमात्र परिवर्तन देवेश के प्रति यांग परिवार का रवैया था। ऐसा लगता है कि उन्हें पता था कि देवेश आज वापस आ रहा है और परिवार के गार्डों ने एक एक करके अपनी पीठ सीधी कर ली थी, शांत भाव से ध्यान से आगे की ओर देख रहे थे। जैसे ही देवेश ने यांग परिवार के द्वार में प्रवेश किया, उसने देखा कि देवेश के तीसरे भाई यांग ताई के नेतृत्व में लोगों का एक समूह उसका इंतजार कर रहा था। अभिवादन पितृसत्ता, यांग ताई अचानक चिल्लाया क्योंकि उसके पीछे के लोगों के समूह ने जल्दी से सलामी दी।
देवेश ने अजीब सा रूप धारण कर लिया और फुसफुसाते हुए तेजी से आगे बढ़ा, तीसरे भाई, तुम क्या कर रहे हो? बड़े चाचा ने हमें आपसे यहीं मिलने के लिए कहा था, यांग ताई ने धीरे से जवाब दिया। अब आप यांग परिवार के संरक्षक हैं। अब समय आ गया है कि आप पितृसत्ता की तरह काम करें और आपके साथ वैसा ही व्यवहार करें। कुलपति। देवेश के चेहरे का रंग उड़ गया। यांग ताई फिर सीधी हो गई, मुस्कुराई और कहा, पैट्रियार्क, कृपया, एल्डर लंबे समय से इंतजार कर रहे हैं। देवेश ने हल्के से सिर हिलाया, अपनी नजर ठीक की और आगे बढ़ गया। उनके पीछे यांग परिवार के चौथे मास्टर, जो गर्व से दीप्तिमान थे, और ओल्ड डेमन ने बारीकी से पीछा किया। देवेश परिवार का मुखिया था और उसके माता पिता को स्वाभाविक रूप से उसकी उपलब्धियों पर बहुत गर्व था। बूढ़ा दानव अपने आसपास होने वाली किसी भी हलचल के प्रति लगातार सतर्क रहता था। वह एक बूढ़ा दानव भगवान था। स्वाभाविक रूप से वह सशंकित और काफी चिंतित था। चूंकि यांग परिवार ने देवेश को वापस लौटने के लिए दौड़ाया था, इसलिए उसे किसी गुप्त उद्देश्य का संदेह था। यांग ताई के मार्गदर्शन में देवेश और अन्य लोग जल्दी से एक बड़े हॉल में आए। मुख्य हॉल में देवेश ने देखा कि लगभग चालीस लोगों की दो पंक्तियां चुपचाप खड़ी थीं। ये सभी लोग यांग परिवार के बुजुर्ग थे, उनमें यांग जेन और वे बुजुर्ग भी शामिल थे जिनसे देवेश ने पहले बातचीत की थी। जिन बुजुर्गों ने एक बार देवेश का मजाक उड़ाया था और मजाक उड़ाया था, वे इस समय उसे फिर से देखने के बारे में जटिल भावनाओं से खुद को रोक नहीं सके। उन्हें डर था कि देवेश उनके लिए मुश्किलें खड़ी कर सकता है। हालांकि यह सच्चाई से अधिक दूर नहीं हो सकता था क्योंकि देवेश ने उनकी ओर से आंखें मूंद लीं और सीधे उनके पास से चला गया, जैसे कि वे वहां थे ही नहीं। बुजुर्ग राहत की सांस लेने के अलावा कुछ नहीं कर सके। यांग यिंग हाओ ने अपने हाथ अपनी पीठ के पीछे रखे और मुख्य हॉल के सामने खड़े हो गए। वह अपनी पीठ सीधी करके खड़ा था और उसकी आंखों से प्रकाश की किरण निकल रही थी क्योंकि देवेश उसके सामने आ गया था। देवेश के आते ही सबने चिल्लाकर कहा, प्रणाम पितृसत्ता। देवेश ने अपने दिल में महसूस हो रही बेचैनी पर ध्यान न देते हुए हल्के से सिर हिलाया। बड़ों की दो पंक्तियों से वह थोड़ा अजीब लगते हुए सीधे आगे चला गया। देवेश यांग यिंग हाओ के सामने पहुंचे और अपनी मुट्ठी बांध ली। नमस्कार ग्रैंड अंकल। कुलपति यांग यिंग हाओ मुस्कुराए। कृपया इस तरह। जैसे ही यांग यिंग हाओ ने यह कहा, उन्होंने देवेश को मुख्य हॉल में ले जाने का बीड़ा उठाया। उसके बगल के तीन यांग परिवार के बड़े बुजुर्ग विपरीत दिशा में चले गए और पुराने दानव और चौथे मास्टर के सामने रुक गए। अरे, इसका मतलब क्या है? बूढ़ा दानव मुस्कुराया और उसके रूप में एक खतरनाक मोड़ आ गया। मुझे माफ कर दो, लेकिन यह मेरे यांग परिवार का मैदान है। कुलपति के अलावा कोई भी प्रवेश नहीं कर सकता। तुम्हें यहीं इंतजार करना होगा, यांग परिवार के बड़े बुजुर्गों में से एक ने हल्के ढंग से कहा। यह काम नहीं करेगा, मुझे हर समय अपने यंग मास्टर का अनुसरण करना होगा, बूढ़े दानव ने धीरे से अपना सिर हिलाया, यह कहते हुए कि इस पर समझौता नहीं किया जा सकता। उनके इस तरह आने का कारण देवेश की सुरक्षा सुनिश्चित करना था। अब दूसरे लोग उसे देवेश से अलग करने की कोशिश कर रहे थे। बूढ़ा दानव कैसे सहमत हो सकता था? बूढ़े दानव अभी यहीं रहो, देवेश ने पीछे मुड़कर कहा। युवा मास्टर। देवेश ने सिर हिलाकर इशारा किया कि वह ठीक हो जाएगा। सावधान रहें युवा मास्टर, बूढ़े दानव ने भौहें सिकोड़कर कहा। यांग यिंग हाओ की नजर बदल गई और वह लापरवाही से मुस्कुराया, क्या आप चिंतित हैं कि हम अपने ही पितृसत्ता को नुकसान पहुंचाएंगे? मैं किसी व्यक्ति के साथ लंबा समय बिताने के बाद उसे समझ सकता हूं।
मैं उनके चेहरे के भाव भी पढ़ सकता हूँ। हालाँकि उनके शब्दों से भी मैं कभी भी दूसरे के दिल को पूरी तरह से नहीं पढ़ पाऊँगा। बूढ़े दानव ने व्यंग्य किया। बूढ़े दानव इसे जाने दो, देवेश ने रुखाई से टिप्पणी की। हाँ, बूढ़े दानव ने शीघ्रता से उत्तर दिया। तीनों बड़े बुजुर्गों ने एक दूसरे की ओर देखा और अचानक हंसे और ओल्ड डेमन की ओर अनुमोदन से देखा, आप पितृसत्ता के प्रति वफादार हैं, क्या हम पूछ सकते हैं, सर, हम आपको कैसे संबोधित कर सकते हैं? हालाँकि वे सभी पुराने दानव के अस्तित्व को जानते हैं, लेकिन वे उसका नाम कभी नहीं जानते थे। बूढ़े दानव ने शांति से कहा, इस बूढ़े गुरु को बूढ़ा दानव कहा जाता है। तीन बड़े बुजुर्ग उसके रवैये से प्रभावित नहीं हुए और उनमें से एक ने कहा, यह भाई यहाँ है, हम थोड़ी देर यहाँ इंतजार करेंगे। अगर पैट्रियार्क जल्दी है तो दो या तीन घंटे, लेकिन यह कई दिनों तक चल सकता है। अगर वह बाहर आए तो आओ और कुछ चाय पी लो। ओल्ड डेमन का मनोरंजन करने के लिए कोई तुरंत चाय बनाने गया। देवेश यांग यिंग हाओ के पीछे कदम दर कदम मुख्य हॉल की ओर बढ़े। उन्हें मुख्य हॉल में पहुंचने में थोड़ा समय लगा। देवेश ने ऊपर देखते हुए बुदबुदाया, द सोल फाउंडेशन टेम्पल। हाँ, the soul foundation temple, Yang Ying Hao ने धीरे से सिर हिलाया। यह मेरे यांग परिवार का सबसे महत्वपूर्ण हॉल है और इसकी नींव भी है। अतीत के कुलपतियों के अलावा कोई भी इसमें कदम रखने के योग्य नहीं है, यहाँ तक कि हमारे यांग परिवार के बड़े बुजुर्ग भी नहीं। यदि आप कुछ शर्तों को पूरा नहीं करते हैं तो आप यहाँ प्रवेश नहीं कर सकते। देवेश ने हल्के से सिर हिलाया। इस हॉल का नाम उसने पहले सुना था। वह यह भी जानता था कि यह यांग परिवार की पवित्र भूमि है। यहाँ के रहस्य बहुमूल्य थे और ड्रैगन ट्रांसफॉर्मेशन तालाब से बहुत ऊपर भी बारीकी से संरक्षित थे। हालाँकि उन्हें कभी नहीं बताया गया कि यहाँ क्या रहस्य छिपे हैं। ग्रैंड अंकल, मैं सिर्फ एक अस्थायी कुलपति हूँ। मैं यांग परिवार के किसी भी मामले की देखभाल नहीं करने जा रहा हूँ, सिर्फ इसलिए कि आठ महान परिवार मुझे और मेरे अनुयायियों को एशग्रे क्लाउड इविल लैंड के खिलाफ इस्तेमाल करना चाहते थे और मुझे यह उपाधि रखने की अनुमति दी। क्या इससे मैं प्रवेश के योग्य नहीं हो जाता? एक अस्थायी पितृसत्ता अभी भी एक पितृसत्ता है, यांग यिंग हाओ थोड़ा मुस्कुराए। चिंता मत करो, मैं जाना। यह कहते हुए वह सोल फाउंडेशन मंदिर का दरवाजा खोलने के लिए आगे बढ़ा। दरवाजा चरमराकर खुला और देवेश ने कमरे में गहराई से देखा। उन्हें यह देखकर आश्चर्य हुआ कि सामने की ओर एक अगरबत्ती जलाने वाले को छोड़कर हॉल खाली था। जैसे ही यांग यिंग हाओ ने हॉल में प्रवेश किया, देवेश ने पीछे मुड़कर देखा और कुछ असामान्य चीजें देखीं। मुख्य हॉल के चारों ओर के कोनों में चार प्रतिष्ठित पत्थर की नक्काशी है। हॉल के कोनों में चार पत्थर की नक्काशी खड़ी थी, जिसमें azure dragon, white tiger, vermilion पक्षी और एक काले कछुए को दर्शाया गया था। प्रत्येक किसी न किसी तरह से एक दूसरे से जुड़ा हुआ प्रतीत होता है। यांग यिंग हाओ देवेश को हॉल के केंद्र में ले गए, फिर अपने नाखूनों का उपयोग उसकी उंगलियों पर एक घाव बनाने के लिए किया। उसके हाथ के एक झटके से खून की चार बूंदें अचानक उड़ गईं और चार पत्थर की नक्काशी के मुंह में सटीक रूप से प्रवेश कर गईं। चार पत्थर की नक्काशी अचानक एक आत्मा सरणी को चित्रित करने वाली रेखाओं से जगमगा उठी और चारों पत्थर की नक्काशी के मुंह से अकथनीय ऊर्जा की एक लहर निकली और तेजी से हवा में एकत्रित हो गई। देवेश ने ऊपर देखा तो शून्य में एक छोटी सी सफेद रोशनी चमक रही थी। जैसे ही चार पत्थर की नक्काशी की ऊर्जा प्रकाश में आई, वह और भी अधिक चमकने लगी। आप जो देखने जा रहे हैं वह वह उपचार है जिसका आनंद केवल हमारे यांग परिवार के पितामह ने लिया है। यह यांग फैमिली का टॉप सीक्रेट भी है।
आपने मुझसे पहले पूछा है कि प्रत्येक पितृपुरुष अमर स्वर्गारोहण सीमा से ऊपर क्यों पहुँच सकता है, इसका कारण अब आपके सामने है। मेरे द्वारा आपको बताए जाने की तुलना में इसे व्यक्तिगत रूप से अनुभव करना बेहतर है। यह यांग परिवार का कुलपति होने का लाभ है, यांग यिंग हाओ ने शून्य में मंडराती तेज रोशनी को देखते हुए समझाया। ग्रैंड अंकल देवेश झिझकते हुए दिखे। क्या यह सचमुच ठीक है? इसमें क्या ठीक नहीं है? यांग यिंग हाओ ने उपेक्षापूर्वक कहा। चूँकि यह इतनी अच्छी चीज़ है, अगर मैं इसे ले लूँगा तो जब पहला भाई या दूसरा भाई यहाँ आएँगे तो क्या उन्हें कुछ नहीं मिलेगा? देवेश को कुछ चिंताएँ थीं और उन्हें लाभों की ज़िम्मेदारी लेनी थी। देवेश पूरी ज़िंदगी यांग परिवार से बंधा नहीं रहना चाहता। यांग यिंग हाओ ने उसे एकटक देखा और फिर मुस्कुराया। उसने अपना सिर हिलाया और कहा, यदि आप में क्षमता है तो आप यह सब ले सकते हैं, लेकिन मुझे इसमें संदेह है। इसके बारे में मुझसे ज़्यादा मत पूछो। कोशिश करने के बाद आप समझ जाएँगे कि मैंने ऐसा क्यों कहा। उसकी बात सुनकर देवेश हैरान हुए बिना नहीं रह सका। लेकिन तुम्हें याद रखना चाहिए, जब तुम प्रवेश करोगे तो एक निश्चित मात्रा में खतरा होगा। यदि आप इसे समझ नहीं सकते तो बेहतर होगा कि आप इसे छोड़ दें। अच्छा ऐसा है, देवेश ने धीरे से सिर हिलाया। इस समय आकाश में प्रभामंडल अचानक स्थिर हो गया और मंदिर के चारों कोनों में चार जानवरों की नक्काशी से बहने वाली ऊर्जा अब संचारित नहीं हो रही थी और हॉल में सन्नाटा छा गया। आसमान का नज़ारा फिर से देखने पर देवेश को लगा कि यह दृश्य जाना पहचाना है। उसने इसके बारे में सोचा और आखिरकार उसे याद आया। आकाश में रोशनी लगभग वैसी ही थी जैसी उसने सील मंदिर में देखी थी। सील मंदिर के अंदर आठ महान परिवारों के अमर स्वर्गारोहण सीमा से ऊपर के बुज़ुर्ग अपनी आध्यात्मिक ऊर्जा के साथ एक पॉकेट स्पेस बनाने के लिए एकत्र हुए जहाँ वे बातचीत कर सकते थे। उस जेब में उन्होंने मार्शल कौशल सीखा और मार्शल दाव के स्वर्गीय तरीके को महसूस किया। इस तरह वे आसपास की इमारतों को नुकसान पहुँचाने और अनावश्यक हताहत होने की चिंता किए बिना एक उच्च क्षेत्र के लिए प्रयास कर सकते हैं। इस समय सोल फाउंडेशन मंदिर में विशाल प्रकाश गेंद लगभग सील मंदिर के समान ही थी। देवेश को अस्पष्ट सा आभास हो रहा था कि रोशनी के अंदर क्या छिपा है। आप प्रवेश कर सकते हैं, अपनी दिव्य भावना को मुक्त कर सकते हैं। यांग यिंग हाओ के शब्दों को सुनने के बाद देवेश ने संकोच नहीं किया और तुरंत अपनी दिव्य भावना को जारी किया और इसे प्रकाश की गेंद में डाल दिया। यांग यिंग हाओ ने गुप्त रूप से देवेश पर नज़र डाली और परिणाम की प्रतीक्षा की। जब उन्होंने इसमें प्रवेश किया तो उन्हें काफ़ी लाभ हुआ। इससे बाहर आने के बाद वह तेज़ी से और बिना किसी रुकावट के कदम दर कदम सुधार करता गया जब तक कि वह अमर असेंशन सीमा से ऊपर नहीं पहुँच गया। यांग यिंग हाओ को डर था कि देवेश की योग्यता इस अनुभव के लिए बहुत अधिक थी। लेकिन फिर भी वह यह देखने को उत्सुक था कि देवेश को इससे कितना लाभ हो सकता है। पॉकेट स्पेस में यह यांग परिवार के कुलपतियों की विभिन्न पीढ़ियों के अनुभवों को एक साथ लाता है। विशाल प्रकाश गोले में देवेश की आत्मा की अभिव्यक्ति धीरे धीरे प्रकट हुई। यह दुनिया सील टेंपल की जगह से अलग थी, जो हकीकत जैसी थी।
यह पूर्णतः मायावी संसार था। हवा चली और आसमान साफ था। हर जगह वसंत की धूप वाले दिन की तरह ताज़ा और सुंदर था। देवेश के चारों ओर हल्की सी चमक बिखेरते सफेद धब्बों का एक समूह तैर रहा था। देवेश ने उत्सुकता से इन सफेद धब्बों को देखा। अचानक उसका रूप बदल गया जब उसने सफेद धब्बों को सतर्कता से देखा। अचानक हंसी की आवाज गूंजी और सफेद धब्बे तेजी से फैल गए और देवेश के चारों ओर लिपट गए। तुरंत ये सफेद बिंदु हिल गए और स्पष्ट रूप से दिखाई देने वाली आत्मा की अभिव्यक्ति में बदल गए। इनमें से प्रत्येक आत्मा की अभिव्यक्तियां शक्तिशाली थीं और सभी अमर स्वर्गारोहण सीमा से ऊपर पहुंच चुकी थीं। वहां पुरुष और महिलाएं सभी सफेद बालों वाले थे। इन सफेद बालों वाले बुजुर्गों की आत्माएं देवेश को बड़ी दिलचस्पी से देखती थीं। कुछ ने रुचि की अभिव्यक्तियां प्रकट की, कुछ भ्रमित थे और अन्य में मनोरंजन की झलक थी। हालांकि माहौल में खतरे का आभास था। कितने साल हो गए? अचानक एक आवाज आई। जब से वह छोटा बच्चा यांग यिंगहाओ यहां आया है, क्या लगभग बीस साल नहीं हो गए हैं? बिल्कुल बीस साल, किसी ने उत्तर दिया। बीस साल पलक झपकते ही चले गए। सिर्फ बीस साल में कोई और कैसे आ गया? क्या यांग यिंग हाओ मर चुका है? नहीं, यदि वह मर गया था तो उसकी आत्मा को यहां आना चाहिए था। यदि वह बाहर मर गया तो क्या होगा? अरे, मैंने कहा था कि वह छोटा बच्चा पितृसत्तात्मक सामग्री नहीं था और निश्चित रूप से पर्याप्त था। यह छोटा बच्चा भी अच्छा नहीं है। जरा इसे देखो, यह इतना छोटा है कि इसके नीचे एक भी बाल नहीं उगे हैं। अरे, ऐसा लगता है कि इस पीढ़ी में यांग परिवार का पतन शुरू हो गया है। वास्तव में ऐसी स्थिति में पड़ना और किसी इतने युवा व्यक्ति को पितृसत्ता बनने देना कितने बड़े अफसोस की बात है। अरे छोटे बच्चे, तुम यांग परिवार से हो, है ना? ईमानदारी से उत्तर दो, यदि तुमने मुझे धोखा देने का साहस किया तो तुम मृत्यु मांगोगे। सभी ओर से चिल्लाने की आवाजें आने लगीं। इन सभी आत्माओं ने अपनी अपनी राय व्यक्त की। ऐसा लगता था मानो उन्होंने काफी समय से किसी से बात नहीं की हो, किसी जीवित शरीरधारी प्राणी की तो बात ही छोड़ दें। इसलिए आज वे दूसरे पक्ष की परवाह किए बगैर खुलकर अपनी बात रख रहे थे। देवेश चुप था। उसने ठंडी आंखों से इधर उधर देखा। जैसे जैसे उसका मन शांत हुआ, धीरे धीरे उसे समझ आ गया था कि स्थिति क्या है। अरे तुम कुछ बोल क्यों नहीं रहे हो? क्या तुम गूंगे हो? मुझे नहीं लगता कि वह यांग परिवार से है। चलो सीधे उसे मार डालो। हे हे। केवल यांग परिवार के लोग ही यहाँ आ सकते हैं। केवल यांग परिवार का रक्ती चार पवित्र जानवरों की मूर्तियों का उपयोग करके इस स्थान को खोल सकता है। यह छोटा बच्चा बिल्कुल भी डरा हुआ नहीं है और उसका दिल शांत है। जब यांग यिंग हाओ यहाँ आए तो वह हमसे डर गए। यांग यिंग हाओ, हम जो बेकार हैं वे कितनी भी कोशिश कर ले बेकार ही रहेंगे, और अब मुझे डर है कि कोई नहीं जानता कि वह कहाँ मर गया। तुम सब चुप रहो। क्रोध का एक विस्फोट आया और सभी आत्माएं अचानक शांत हो गईं। देवेश ने आवाज के स्रोत की ओर देखा तो उसे छड़ी और युवा चेहरे वाली एक बूढ़ी औरत दिखाई दी। उसके हाथ में एक छड़ी थी और वह चुपचाप उसके बगल में मंडरा रही थी। देवेश ने स्तब्ध दृष्टि से उसकी ओर देखा। यह देखा जा सकता है कि जब यह बूढ़ी औरत जवान थी तो वह एक खूबसूरत महिला रही होगी और वह बिल्कुल मजबूत कृषक थी। इस आत्मा आत्मा का अधिकार बहुत ऊंचा होना चाहिए, वरना वो गुस्सा भी होती तो भी कुछ नहीं होता। उसकी ओर मुड़ते हुए देवेश ने अपनी मुट्ठियां पकड़ लीं। यांग परिवार का प्रत्यक्ष शिष्य नौवें स्थान पर देवेश पूर्वजों को नमस्कार करता है।
बुढ़िया की आंखों में आश्चर्य की झलक चमक उठी, तुम्हें कैसे पता कि हम यांग परिवार के पूर्वज हैं? मैं अनुमान लगाया, देवेश ने धीरे से सिर हिलाया। बुढ़िया ने उसकी ओर सराहना भरी नजरों से देखा, हाँ, आपकी नजर बहुत तेज है, यांग यिंग हाओ से कहीं बेहतर। जब वह यहाँ आया तो इस बूढ़ी औरत को उसे बहुत देर तक समझाना पड़ा। यांग यिंग हाओ कैसा है? क्या वह मर गया है? दादाजी अभी भी जीवित हैं, उन्होंने ही यहाँ दरवाजा खोला और मुझे अंदर आने दिया, देवेश ने जवाब दिया। इन बुढ़िया ने हल्के से सिर हिलाते हुए कहा, क्या तुम्हें पता है यह जगह कहाँ है? ग्रैंड अंकल ने कहा कि यह यान परिवार का सबसे बड़ा रहस्य है, देवेश मुस्कुराया। मेरी राय में यह वह स्थान होना चाहिए जहां पितृसत्ता की मृत्यु के बाद उनकी दिव्य भावनाएं एकत्रित होती हैं। हर कोई हैरान था, सबकी निगाहें देवेश पर टिकी थीं। आप यह सब अनुमान लगा सकते हैं? यह यांग यिंग हाओ ही रहा होगा, वह कमीना जिसने उसे बताया था, एक बूढ़े आदमी ने कहा। जो व्यक्ति यहाँ के कुलपति का मार्गदर्शन करता है, वह इस जगह के बारे में कुछ भी नहीं कह रहा है। देखते हैं वह क्या कहते हैं। जीवितों से बात करना दुर्लभ है और यह दुर्लभ अवसर उन्होंने नष्ट कर दिया। यह बूढ़ा आदमी उस छोटे कमीने को मारना चाहता है। तीसरे भगवान, अपना क्रोध शांत करो। हाँ, तुम्हारी हड्डियां धूल में मिल जाने से डरती हैं, वह कैसे डरेगा? ऐसा लगता है कि इन लोगों ने कई वर्षों से एक शब्द भी नहीं कहा है। अब देवेश को देखने के बाद वे सभी बहुत उत्साहित थे। जब भी उन्हें मौका मिलता है, वे बिना रुके बातें करते हैं और चिढ़ाने वाले होते हैं। बुढ़िया ने उन सभी पर कड़ी नजर डाली और सभी लोग जल्दी से चुप हो गए। हाँ, जैसा आपने कहा, यह वह स्थान है जहां यांग परिवार के बुजुर्गों की मृत्यु के बाद उनकी दिव्य भावना एकत्रित होती है। यहाँ की सभी आत्माएं यांग परिवार के ग्रैंड एल्डर हैं। बुढ़िया रुकी और चिल्लाई। यह बूढ़ी औरत दूसरी पीढ़ी की बड़ी बुजुर्ग यांग यी है। देवेश अचंभित रह गया। यांग परिवार की दूसरी पीढ़ी, देवेश को पता नहीं था कि यह कितने साल पहले की बात है। अगर यांग परिवार के एक उपरोक्त अमर असेंशन बाउंड्री मास्टर को पता चलता है कि उनका जीवनकाल समाप्त हो रहा है, तो वे सोल फाउंडेशन मंदिर में आएंगे और अपने जीवन के अनुभवों को संरक्षित करने के लिए चार पवित्र जानवरों की नक्काशी में अपनी दिव्य भावना को शामिल करेंगे ताकि अगली पीढ़ी के बच्चे उनसे सीख सकते हैं। यह आज जिस पैमाने पर है, उसे बनाने में अनगिनत साल लग गए हैं। देवेश ने चारों ओर देखा और उसने पाया कि कम से कम 40 या 50 ट्रांसेंडेंट रियलम मास्टर्स की आत्माएं यहां एकत्रित थीं। संसाधनों की इतनी बड़ी मात्रा, यदि इसे पूरी तरह से अवशोषित किया जा सके तो प्राप्त होने वाले लाभ बहुत अधिक होंगे। यांग परिवार के संरक्षक एकमात्र ऐसे व्यक्ति हैं जो यहाँ प्रवेश कर सकते हैं और यहाँ की आत्माओं से लाभ उठा सकते हैं। हमारे अनुभव की मदद से उपरोक्त अमर स्वर्गारोहण क्षेत्र से पहले किसी को भी कोई बाधा नहीं होगी। क्या तुम समझ रहे हो? देवेश ने हल्के से सिर हिलाया। उनकी मदद से ट्रांसेंडेंट रियलम के सामने वास्तव में कोई बाधा नहीं होनी चाहिए। जब तक किसी की ताकत पर्याप्त है, तब तक वह बिना किसी चिंता के इसे तोड़ने में सक्षम होगा। यांग यी ने फिर कहा, चूंकि आपको यांग यिंग हाओ ने यहां भेजा है, इसका मतलब है कि आप कुलपति हैं। हम पहले ही मर चुके हैं, हम उस पर ध्यान नहीं दे रहे हैं जो यांग परिवार हाल ही में अनुभव कर रहा है, लेकिन मुझे अभी भी पूछना है, हमारे पास आप जैसा युवा व्यक्ति कुलपति क्यों बन रहा है और आपके पास क्या योग्यता है? मेरे पास क्या योग्यताएं हैं? देवेश ने उन्हें अजीब तरह से देखा, फिर कहा, जूनियर इस साल 19 साल से कम है और अमर असेंशन सीमा पांचवें चरण में है।
मेरे सत्ताईस अनुयायी पारलौकिक क्षेत्र में पहुँच गए हैं। क्या यह काफी है? आपकी साधना को इस बूढ़ी औरत द्वारा महसूस किया जा सकता है। आपकी आध्यात्मिक ऊर्जा की ताकत के बारे में इस बूढ़ी महिला ने कभी नहीं सुना है। लेकिन ट्रांसेंडेंट रियलम से आपका क्या मतलब है? यांगी ने भौहें सिकोड़ लीं और भ्रमित दिखीं। बाकी लोग भी देवेश की ओर अकारण देख रहे हैं। देवेश आश्चर्यचकित था और यह मुझे याद दिलाता है कि ट्रांसेंडेंट दायरे के दायरे को केवल घर के शीर्ष पावर हाउस द्वारा ही जाना जा सकता है। इन यांग परिवार के पूर्वजों ने शायद इसके बारे में कभी नहीं सुना होगा। ट्रांसेंडेंट रियलम, जिसे आप अमर असेंशन सीमा से ऊपर कहते हैं, देवेश ने समझाया। यह पता चला है कि दुनिया के पास पहले से ही इस क्षेत्र का एक नाम था। यांग यी ने सिर हिलाया और सिर हिलाया। पारलौकिक क्षेत्र के बारे में उनकी समझ अस्पष्ट थी। उत्कृष्ट क्षेत्र, किसी ने अविश्वास की दृष्टि से देवेश की ओर देखकर हंसते हुए कहा, छोटे लड़के, तुम झूठ बोलने में बहुत अच्छे नहीं हो। सबने देवेश की ओर अविश्वास भरी दृष्टि से देखा, सोचा कि वह झूठ बोल रहा है। क्या मुझे मृतकों से झूठ बोलना पड़ेगा? देवेश ने उदासीनता से कहा। भीड़ धीरे धीरे शांत हो गई। उन्हें एहसास हुआ कि उन्होंने जो कहा वह सच हो सकता है। लेकिन देवेश ने 27 ट्रांसेंडेंट रियलम कृषकों को इकट्ठा किया, फिर भी उन्हें यह अस्वीकार्य लगा। यह संख्या वास्तविक होने के लिए बहुत बड़ी है। आप जो कहते हैं वह सच है या झूठ, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता, लेकिन अगर आप हमसे फायदा उठाना चाहते हैं तो आपको हमारे लिए कुछ करना होगा, यांग यी ने ठंडी आवाज में कहा। वरिष्ठ कृपया सलाह दें। यांग परिवार की दूसरी पीढ़ी ने अपनी पीढ़ी के दौरान चार पवित्र जानवरों की नक्काशी बनाने के लिए संघर्ष किया। इस स्थान का उद्देश्य अगली पीढ़ी के बच्चों के लिए अनुभव छोड़ना था। हमने इतने सालों तक ऐसा किया है। यहाँ आने वाले प्रत्येक व्यक्ति को सदैव महान लाभ प्राप्त हुआ है। लेकिन इतना लंबा समय हो गया है। यांग यी का लुक थोड़ा दर्दनाक था। इस बूढ़ी औरत को याद नहीं है कि मेरी आत्मा कितने वर्षों से यहाँ फंसी हुई है। इस लंबे अंतहीन मौन और अंतरिक्ष की शून्यता में, चाहे कोई भी हो, चिंता और दुख की कुछ भावनाएं होंगी। समय के साथ हमारे इरादे विकृत हो गए हैं। आपका क्या मतलब है? देवेश ने भौहें सिकोड़ लीं और अचानक पाया कि आत्माएं उसके चारों ओर इकट्ठी हो गई हैं और माहौल बदल गया है। वे सभी उदास और भयानक माहौल में उसे घूर रहे थे, जैसे कोई जानवर स्वादिष्ट भोजन पर नजर गड़ाए हुए हो। यांग यिंग हाओ को आपको बताना चाहिए था कि यहाँ आने में एक निश्चित खतरा है और यह खतरा इस बूढ़ी औरत और अन्य लोगों से आता है। यांग यी ने ठंडे स्वर में कहा, अब हमारी सबसे बड़ी इच्छा इस जगह को छोड़ने की है और आप सबसे अच्छा तरीका हैं। तुम मुझ पर कब्जा करना चाहते हो? देवेश हैरान रह गया। यह वह वृत्ति है जो हमारी आत्मा ने इतने वर्षों तक यहाँ फंसे रहने के बाद विकसित की है। हालांकि हम इस पर लगाम लगाने की कोशिश करेंगे, लेकिन आपको सावधान रहना चाहिए। यांग यी ने चेतावनी दी, चूंकि आप हमसे अनुभव प्राप्त करने के लिए यहाँ आए हैं, बेहतर होगा कि आप पीछे हट जाएं, नहीं तो आपकी आत्मा को हम में से कोई निगल लेगा और हम आपके शरीर पर कब्जा कर लेंगे और आपकी जगह पर रहेंगे।
देवेश ने चारों ओर देखा और पाया कि जैसा कि यांग यी ने कहा था, इन यांग परिवार के पूर्वजों की आत्माएँ उसे देख रही थीं जैसे कि वे उसकी दिव्य भावना को निगलना चाहते थे, लेकिन हर किसी को अपनी प्रवृत्ति का विरोध करने और अपनी इच्छाओं को दबाने में कठिनाई हो रही थी। ऐसी स्थिति खतरनाक थी। जो लोग बहुत समय से फंसे हुए थे, उनकी इच्छाएँ और वृत्तियाँ प्रबल थीं और जो थोड़े समय के लिए फंसे हुए थे, उन्हें केवल हल्का सा संकेत था। इतने वर्षों में कई आत्माएँ हुई हैं जिन्होंने अंतिम वर्षों में अपना दिमाग खो दिया और एक अचेतन और क्रूर आत्मा बन गईं जो हमारे संयुक्त प्रयासों से नष्ट हो गईं और यहाँ सभी का भविष्य भाग्य समान है। तब तो आप सचमुच दयनीय हैं, देवेश ने कुछ दया भाव से उनकी ओर देखा। उसकी आँखों के भाव से समझकर सभी लोग गुप्त रूप से आश्चर्यचकित रह गए। इस स्थान में प्रवेश करने वाला हर व्यक्ति या तो प्रसन्न होता है या भयभीत होता है, लेकिन किसी ने कभी भी उनके प्रति सहानुभूति नहीं जताई है। देवेश प्रथम थे। यांग यी का चेहरा अचानक नरम हो गया और उसने देवेश की ओर प्रशंसा की दृष्टि से देखा। काफ़ी देर बाद उसने कहा, हमारे लिए दुखी मत हो, यह हमारी अपनी पसंद थी। आपकी भावनाएँ निरर्थक हैं। यदि आप भविष्य में गलती से मारे नहीं जाते हैं तो आपकी आत्मा भी यहाँ प्रवेश करेगी और यान परिवार की युवा पीढ़ी के लिए अपने स्वयं के खेती के अनुभव और भावना को छोड़ देगी। मैं नहीं करूँगा, देवेश ने धीरे से दृढ़ दृष्टि से अपना सिर हिलाया। लेकिन तुम्हारा दुखद भाग्य आज मेरे द्वारा समाप्त हो जाएगा। यांग परिवार के 45 पूर्वजों की आत्माओं ने देवेश को डरावनी दृष्टि से देखा। थोड़ी देर बाद ज़ोर से हँसी गूंजी, बड़े शब्द। यांग यी के चेहरे पर एक अजीब सी मुस्कान थी, आप कह रहे हैं कि आप हम सभी को खा जाएँगे। देवेश ने सिर हिलाया। हाँ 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 खूब ठहाके गूंजे, ऐसा लग रहा था कि वे देवेश को गंभीरता से नहीं ले रहे थे, ऐसा लग रहा था कि वे देवेश को मज़ाक समझ रहे थे। यांग यी ने धीरे से सिर हिलाया, यदि तुम में वास्तव में क्षमता होती तो मैं तुम्हारे द्वारा निगल जाने को तैयार होता। आखिरकार यह हमारी सबसे बड़ी इच्छा है कि हम यह जगह छोड़ दें, लेकिन आपके लिए यह असंभव है। कृपया प्रतीक्षा करें और देखें, वरिष्ठजन देवेश मुस्कुराया और रुक गया, अपनी दबी हुई दिव्य इंद्रियों को मुक्त कर दिया। यहाँ आने के बाद से उनकी आत्मा ने अनजाने में एक मज़बूत इच्छा पैदा की थी, स्वाभाविक रूप से यह शक्ति उनके ज्ञान सागर में रहने वाली एकांत स्वर्णिम आँख से आई थी। हालाँकि इससे पहले कि देवेश को सॉलिटरी गोल्डन आई का उपयोग समझ में आता, उन्होंने अपनी इस इच्छा को दबा दिया। अब जब उसने इस चाहत पर लगी बंदिशें ढीली कर दी थीं, एक विशाल शक्ति अचानक पूरे अंतरिक्ष में फैल गई। यांग परिवार के 45 पूर्वजों की आत्माएँ हिल गईं, लेकिन जो कुछ घटित हो रहा था उस पर उनकी कोई प्रतिक्रिया नहीं हुई। वे सभी देवेश के ज्ञान सागर में समा गए। साफ़ आसमान, नीचे शांत पानी, पाँच रंगों वाला द्वीप समुद्र पर शांत बैठा हुआ। दृश्यों के अचानक परिवर्तन से 45 सोल स्पिरिट को झटका लगा। उन सभी ने इधर उधर देखा लेकिन किसी ने कोई प्रतिक्रिया नहीं दी। आप सबका स्वागत है। देवेश की आत्मिक भावना धीरे धीरे प्रकट हुई। उसने अपनी पीठ पर हाथ रखकर सभी का अभिवादन किया। यह आपका ज्ञान सागर है? यांग यी ने चिल्लाकर कहा। हाँ, यही इस शिष्य का ज्ञान सागर है। आपने हमें कैसे आगे बढ़ाया? यांग यी ने अविश्वास से देवेश की ओर देखा। वह समझ नहीं पा रही थी कि उसने कौन सा तरीका इस्तेमाल किया। उसने वास्तव में सभी आत्माओं को अपने ज्ञान सागर में सोख लिया। मैंने कुछ नहीं किया, बस यही था। देवेश ने अपनी उंगली पाँच रंगों वाले ट्रेजर आइलैंड के ऊपर लटकी एकांत सुनहरी आँख की ओर उठाई। यांग यी और अन्य लोग उसके बताए दिशा में अपना सिर घुमाते हैं।
सभी के हृदय में भय और बेचैनी की अकथनीय अनुभूति हो रही थी। ऐसा लग रहा था मानो वह अज्ञात वस्तु उनकी शत्रु हो। वह क्या है? यांग ही घबरा गई। अनगिनत वर्ष बीत जाने के बाद भी वह उस भावना को स्पष्ट रूप से याद नहीं कर पा रही थी जो उसे हुई थी, लेकिन अब वह एक बार फिर स्पष्ट रूप से समझ गई कि डर क्या था। न केवल वह बल्कि अन्य पैंतालीस आत्माएँ भी एक जैसी थीं। एक एक करके वे सभी अनायास ही कांपने लगे कांपने लगे, स्तब्ध होकर एकांत सुनहरी आँख की ओर देखने लगे, जैसे वह कोई जानवर हो जो अपने शिकार की प्रतीक्षा में लेटा हो। मुझे नहीं पता कि यह क्या है, लेकिन यह उन बेड़ियों को तोड़ सकता है जिन्होंने आपको अनगिनत वर्षों से बाँध रखा है। देवेश ने एक सांस ली और यांग यी और अन्य लोगों की ओर देखा। मुझे नहीं पता कि मरने से पहले अपनी आत्मा को चार पवित्र जानवरों की नक्काशी में डालने से पहले आपकी भावनाएँ क्या थीं, लेकिन चूँकि अंतहीन वर्षों ने आपकी इच्छा को विकृत कर दिया है तो आज चलो अपनी पीड़ा यहीं खत्म करो। बातचीत के दौरान एकांत सुनहरी आँख धीरे धीरे खुली। देवेश बकवास नहीं कर रहा था, इसलिए ऐसा करने को तैयार था। राजसी सुनहरी पुतली को देखकर हर किसी के मन में दुख या पूजा की भावना पैदा न होना असंभव था। जिया आँख से एक सुनहरी रोशनी फूट पड़ी और जिस स्थान पर वह देख रही थी, वहाँ खड़ी एक आत्मा के पास प्रतिक्रिया करने का समय नहीं था, क्योंकि वह एक सुनहरी रोशनी में प्रकाशित थी। इस आत्मा में निहित चेतना और विचारों को तुरंत शुद्ध कर दिया गया, जिससे केवल शुद्ध ऊर्जा का एक बड़ा द्रव्यमान रह गया। शिव शिव जीव। एक के बाद एक सुनहरी रोशनी की श्रृंखला निकलने के बाद आत्मा की आत्माएँ शुद्ध हो गईं। राजसी सुनहरी रोशनी के सामने ये आत्माएँ कोई प्रतिरोध नहीं जुटा सकीं। यांग यी की आँखें डर से भरी थीं, फिर आखिरकार उसे समझ आया कि देवेश को इतना भरोसा क्यों था और उसने कहा कि वह उन सभी को खा जाएगा। यह अजीब सुनहरी रोशनी उनकी चेतना को शुद्ध कर सकती है और इसे शुद्ध ऊर्जा में बदल सकती है, जिसे कोई भी अवशोषित कर सकता है। मैं जान से हाथ नहीं धोना चाहता हूँ, अचानक गुस्से की गर्जना हुई। यह अज्ञात था कि यांग परिवार के बुजुर्गों की किस पीढ़ी ने यह चिल्लाया था। जब इस बुजुर्ग ने बहुत सारी आत्मिक आत्माओं को नष्ट होते देखा तो उनकी दबी हुई इच्छाएँ और प्रवृत्तियाँ अंतः फूट पड़ी और आत्मिक आत्माएँ भूतों की तरह दहाड़ने लगीं। वे मुँह खोलकर देवेश की ओर दौड़े और बचने का मौका पाने के लिए देवेश को पकड़ना चाहते थे। देवेश ने उदासीनता से उसकी ओर देखा। उसकी आँखों में थोड़ा जटिल भाव था, दया और पछतावा दोनों। अफसोस इस बात का था कि उनकी आत्माएँ इतने वर्षों तक कैद में रहीं, अनगिनत वर्षों तक पीड़ा झेलती रहीं। यह अफसोस की बात थी कि उनकी इच्छाएँ और मूल इरादे सुंदर थे, लेकिन जैसे जैसे साल बीतते गए, उनका स्वभाव खराब होता गया। रुकना, यांग यी गुस्से से चिल्लाई। उसकी चीख सुनकर बुजुर्ग की आत्मा, जो देवेश को मारना चाहती थी, अचानक रुक गई, क्योंकि उनकी आँखें भावनाओं से जूझ रही थीं। उसने देवेश को घूर कर देखा, और यद्यपि वह बहुत करीब था, फिर भी वह कोई हरकत नहीं कर सका। क्या आप यांग परिवार के पूर्वजों के उस गौरव को बर्बाद करना चाहते हैं, जो उन्होंने इतने सालों से बनाए रखा है? यांग यी ने बेहोश होकर कहा। यह वाक्य बिजली गिरने जैसा था। जैसा कि कहा गया था, व्यक्ति की आँखें स्पष्टता की स्थिति में बहाल हो गईं। एक लंबी चीख निकली। जैसे ही उसने देवेश को गिराया, वह मुड़ा और खुली एकांत सुनहरी आँख की ओर दौड़ पड़ा। सुनहरी रोशनी बरसी और उसे शुद्ध कर दिया। अगले ही पल शेष आत्माएँ जटिल भावनाओं के साथ खुश और भयभीत दोनों एक एक करके ऊपर आईं। शिव शिव जीव। देवेश खड़ा होकर देखता रहा, उसने उन्हें रोका नहीं। उसने उन्हें एकांत सुनहरी आँख की ओर उसी तरह दौड़ने दिया जैसे कोई पतंगा लौ की ओर दौड़ता है।
जल्द ही पूरे ज्ञान सागर में केवल यांग यी ही रह गया, अन्य सभी आत्माएँ पूरी तरह से शुद्ध हो गईं। यांग यी ने धीरे से राहत की सांस ली और देवेश की ओर देखा और जल्दी से कहा, मैं उनकी जगह आपको धन्यवाद कहना चाहता हूँ। देवेश ने उसकी ओर देखा, फिर फुसफुसाया, आपका स्वागत है। अगर यांग परिवार की इस पीढ़ी के पास आप जैसा कोई कुलपति है तो यह निश्चित रूप से अच्छे हाथों में है। यांग यी ने मुस्कुराहट दिखाई, बूढ़ा चेहरा धीरे धीरे फूल जैसी खूबसूरत महिला में बदल गया। सुंदर काले बालों की लटें धीरे धीरे लहरा रही थीं, उसकी बादामी आँखों की बड़ी जोड़ी एक नरम आकर्षण प्रदर्शित कर रही थी और उसकी सुंदर नाक, सुगंधित लाल होंठ, बर्फ की तरह सफेद गाल उसकी सुंदरता में चार चाँद लगा रहे थे। बर्फ जैसी शुद्ध जेड जैसी त्वचा और इस चेहरे का आकार सुंदर था। देवेश अवाक रह गया। यह बूढ़ी औरत अपने चरम पर ऐसी दिखती थी। अपने अंतिम क्षण में मैं इसी तरह देखने की आशा करता हूँ। यांग ही अचानक और सख्ती से मुस्कुराई, छोटे लड़के, अगर तुमने यह खुलासा करने की हिम्मत की तो यह पुराना भूत तुम्हें जाने नहीं देगा। जूनियर हिम्मत नहीं करेगा। देवेश की अभिव्यक्ति अजीब है। यांग यी ने धीरे से सिर हिलाया। उसका शरीर हिल गया, प्रकाश की एक धारा में बदल गया जो एकांत सुनहरी आंख की ओर बढ़ी। एकांत सुनहरी आंख एक बार फिर सुनहरी रोशनी के साथ खुली और उससे टकराई। भेदी की तेज आवाज निकली और यांग यी की चेतना तुरंत गायब हो गई। आखिरी क्षण में देवेश को उसके चेहरे पर एक शांत भाव नजर आया। एकांत सुनहरी आंख धीरे धीरे टकराई और समुद्री हवा आई और पूरे ज्ञान सागर के ऊपर शुद्ध ऊर्जा के चालीस या पचास टुकड़े तैर रहे थे। देवेश ने हाथ हिलाया और सारी ऊर्जा एक जगह इकट्ठी कर दी। यांग परिवार के पूर्वजों ने मरने से पहले अपनी आत्माओं को निकालने और उन्हें चार पवित्र जानवरों की नक्काशी में रखने के लिए बहुत कष्ट उठाया, इस उम्मीद में कि वे अगली पीढ़ी के बच्चों को कुछ मदद प्रदान करेंगे, लेकिन शुभकामनाएं और सावधानीपूर्वक की गई व्यवस्थाएं क्षरण को बर्दाश्त नहीं करेंगी समय की। यांग यी ने कहा कि इस अंतहीन वर्षों में पहले से ही कई आत्माएं थीं जो समय की यातना बर्दाश्त नहीं कर सकीं और अपना दिमाग खो बैठीं। वे अपने पीछे विक्षिप्त ऊर्जा छोड़ गए और उन्हें उन्हें नष्ट होना पड़ा। ऐसे में यह उन सभी का अंतिम परिणाम होगा। यांग परिवार मृतकों को अपवित्र करके कुलपिता की मदद करने को तैयार था। देवेश को नहीं पता था कि यह सही था या गलत, लेकिन उसने यांग परिवार और पूर्वजों की पसंद का आकलन नहीं करने का फैसला किया। थोड़ी देर बाद देवेश शुद्ध ऊर्जा के समूह के पास पहुंचकर बैठ गया और फिर उसे ग्रहण करने लगा। थोड़ी देर बाद उसे एक समस्या का पता चला। इन ऊर्जाओं से स्वयं को लाभ पहुंचाने की शक्ति बहुत कम है, इतनी अधिक कि यह लगभग नगण्य थी। क्रूर और अंतहीन वर्षों ने यांग परिवार के पूर्वजों की दिव्य इंद्रिय ऊर्जा को कमजोर और कमजोर बना दिया है। उनकी आत्मा में कितनी ऊर्जा बची थी? मुझे डर है कि उनके उत्कर्ष का एक हजारवां हिस्सा भी ऊर्जा के इस समूह में नहीं था। ऊर्जा की यह मात्रा स्वाभाविक रूप से देवेश को अधिक शक्ति नहीं दे सकी। हालांकि यांग परिवार के बुजुर्गों की मार्शल दाओ की धारणाएं जो ऊर्जा में छिपी हुई थीं, पूरी तरह से बरकरार थीं। इन जानकारियों से ही देवेश को बहुत फायदा हुआ। वास्तव में जैसा कि यांग यी ने कहा, यदि कोई इस ऊर्जा को अवशोषित कर ले तो ट्रांसेंडेंट दायरे के सामने किसी के लिए कोई बाधा नहीं होगी।
जैसे ही देवेश अमर असेंशन सीमा पर पहुँचा, देवेश को पहले चरण से सुधार करना मुश्किल हो गया, अपनी शक्ति के कारण नहीं, बल्कि इसलिए कि अमर असेंशन सीमा के बारे में उसकी समझ बहुत कम थी। अब देवेश ने यांग परिवार के पूर्वजों की अंतर्दृष्टि को आत्मसात कर लिया, उनकी समझ में अब कोई समस्या नहीं थी। ट्रांसेंडेंट क्षेत्र की ऊर्जा और उनकी भावनाओं के साथ देवेश ने अनुमान लगाया कि भविष्य में लंबे समय तक कोई बाधा नहीं होगी। शायद ट्रांसेंडेंट थर्ड ऑर्डर तक। देवेश बहुत खुश था। इस आश्चर्य ने उसके हृदय में व्याप्त हल्के दुहक को दूर कर दिया और स्वाभाविक रूप से उसे आत्मसात करने में कोई कसर नहीं छोड़ी। दो दिन बाद देवेश ने धीरे धीरे अपनी आँखें खोली। उनके दायरे में ज़्यादा बदलाव नहीं हुआ था, लेकिन अमर असेंशन सीमा के बारे में उनकी अपनी समझ एक ऐसे स्तर पर पहुँच गई थी जो बेजोड़ थी। ये यांग परिवार के पूर्वजों द्वारा छोड़े गए खजाने थे। न केवल अमर असेंशन सीमा की समझ थी, बल्कि ट्रांसेंडेंट दायरे की भी देवेश को गहरी समझ थी। सोल फाउंडेशन मंदिर के केंद्र में एक आकृति स्थिर खड़ी थी और उसके पीछे जीवन का एक चिन्ह था, स्वाभाविक रूप से यह यांग यिंगहाओ का था। लेकिन इस समय देवेश को लगा कि उसके दादाजी के आसपास का माहौल कुछ अजीब था, ऐसा लग रहा था कि वह अशांत है। देवेश मुड़ा और चिल्लाया, दादाजी, आप सफल रहे? यांग यिंग हाओ ने घबराकर पूछा। सोल फाउंडेशन मंदिर में प्रवेश करना यांग परिवार द्वारा पितृसत्ता के लिए भी एक परीक्षा है। यदि पितृसत्ता को सोल फाउंडेशन मंदिर से लाभ नहीं हुआ तो यह पितृसत्ता पितृसत्तात्मक स्थिति के लिए उपयुक्त नहीं थी। देवेश को अंतः अपने शरीर में वापस लौटते देख यांग यिंग हाओ ने स्वाभाविक रूप से पूछा। यांग यिंग हाओ को भी लगा कि देवेश सफल हो सकेगा, लेकिन उसे समझ नहीं आ रहा था कि पिछले दो दिनों में क्या हुआ था। निश्चित ही देवेश ने धीरे से सिर हिलाया। यांग यिंग हाओ झिझकते दिखे और पूछने से पहले कुछ देर तक सोचते रहे, आपने कितने को अवशोषित किया? उन सभी को। उन सभी को यांग यिंग हाओ की आँखें चौड़ी हो गईं और उसने देवेश को अविश्वसनीय दृष्टि से देखा। आपने तनाव कैसे सहन किया? यांग यिंग हाओ मूर्खतापूर्ण सदमे में था। वह खुद भी अंतरिक्ष में गया था, यह जानते हुए कि अंदर क्या अवसर होंगे, लेकिन यह भी जानता था कि अंदर क्या खतरे हैं। जब उन्होंने प्रवेश किया तो वह अमर असेंशन सीमा सातवें चरण में थे और उन्होंने कड़ी मेहनत की, लेकिन केवल दो यांग परिवार के पूर्वजों की आत्मा को अवशोषित करने में कामयाब रहे। फिर भी जिन दो आत्माओं को उन्होंने आत्मसात किया, उनकी शेष चेतना से छुटकारा पाने में पूरे दो या तीन साल लग गए। आखिरकार, जब वे मार्शल दाओ की अंतर्दृष्टि को अवशोषित करते हैं तो उन्हें व्यक्तिगत अनुभव, दर्द जैसे अंतिम वर्षों की यातना भी विरासत में मिलती है, और ऐसी चीज़ों को दूर किया जाना चाहिए, अन्यथा यह सामान्य रूप से जीवन को प्रभावित करेगा। यांग यिंग हाओ ने अनुमान लगाया कि यदि उसने एक भी और अवशोषित कर लिया तो वह इसे सहन नहीं कर पाएगा और तब तक वह बर्बाद हो जाएगा। लेकिन देवेश अब उसे बताता है कि उसने यांग परिवार के पूर्वजों की सभी आत्माओं को आत्मसात कर लिया है। यांग यिंग हाओ को इस पर विश्वास नहीं हो रहा था, लेकिन उसे इस पर विश्वास करना पड़ा। क्योंकि चार पवित्र जानवरों की सभी नक्काशियाँ कई दरारों और अंतरालों से ढकी हुई थीं, जिससे पता चलता है कि पॉकेट स्पेस का उद्घाटन अब मौजूद नहीं है। जब ऐसा हुआ तो इसका मतलब था कि जेब की जगह गायब हो गई थी, और यह यह भी दर्शाता था कि सभी आत्माएँ अवशोषित हो गई थीं। यांग यिंग हाओ को डर था कि अब से सोल फाउंडेशन मंदिर तब तक अपनी भूमिका नहीं निभा पाएगा जब तक कि कुछ चार पवित्र जानवरों की नक्काशी की मरम्मत नहीं कर लेता, और फिर देवेश की आत्मा मरने से पहले पॉकेट स्पेस में प्रवेश करती है।
यांग यिंग हाओ का लुक जटिल था। जैसे ही उसने देवेश की ओर देखा, वह खुद को सम्मानजनक दृष्टि से देखने से नहीं रोक सका। इस तरह का आचरण युवा पीढ़ी के किसी सदस्य को देखने वाले किसी बुज़ुर्ग का नहीं है, लेकिन यांग यिंगहाओ इसे दिखाने से खुद को रोक नहीं सके। वह जानता था कि शायद इस समय उसकी खेती की ताकत देवेश की तुलना में थोड़ी अधिक थी, लेकिन जैसे जैसे समय बीतता जाएगा, देवेश उस ऊंचाई पर चढ़ने में सक्षम होगा जिसका वह प्रयास नहीं कर सकता। उस समय देवेश सभी प्राणियों को देखते हुए बादलों के ऊपर खड़ा होगा। मुझे खेद है कि मैंने यांग परिवार की नींद को बर्बाद कर दिया। मैं तुम्हें भविष्य में इसका मुआवजा दूँगा। जब देवेश ने देखा कि चार पवित्र जानवरों की नक्काशी नष्ट हो गई है तो वह भौंचक्का रह गया। नहीं, यह यांग परिवार के कुलपति के लिए है। यांग यिंग हाओ ने अपना सिर हिलाया और कहा, patriarch Yang family offering to the heaven stage पर उत्तराधिकार समारोह तैयार है। हम आपके शुरू होने का इंतज़ार कर रहे हैं। ओह, देवेश ने अपनी भौहें उठाई और सोचा कि उन लोगों की नज़र में उसकी वर्तमान स्थिति और पहचान कुछ अलग थी। ऐसा लगता है कि समय वाकई बदल गया है, क्योंकि वह अपने परिवेश के बदलाव के लिए इंतज़ार करता था, लेकिन अब वह वही था जिसका हर कोई इंतज़ार कर रहा था। तो चलो जल्दी करो। मैं उन्हें लंबे समय तक इंतज़ार नहीं करवा सकता। यांग यिंग हाओ ने हल्का सा सिर हिलाया और आगे बढ़ गए। आत्मा फाउंडेशन मंदिर के बाहर एल्डर्स और यांग परिवार के चौथे मास्टर जो वहाँ इंतज़ार कर रहे थे, अब यहाँ नहीं थे, केवल ओल्ड डेमन इंतज़ार कर रहा था। देवेश को सुरक्षित बाहर निकलते देख बूढ़ा दानव अर्थपूर्ण ढंग से मुस्कुराया। यांग परिवार स्वर्ग के लिए बलि चढ़ा रहा था। लगभग दो साल पहले यांग परिवार विरासत युद्ध शुरू हुआ। यांग परिवार के आठ युवा मास्टर्स पैट्रियार्क यांग यिंग हाओ के उदार भाषण को सुनने और वोर सिटी के लिए क्लाउड ट्रेडिंग कोर्ट्स की सवारी करने के लिए एक साथ एकत्र हुए। दो साल बाद यहाँ सातों परिवारों का उत्तराधिकार समारोह होने वाला था। जब देवेश आए तो सब कुछ पहले से ही संभाल लिया गया था। यांग परिवार के कुलपति आ गए हैं, चिल्लाते हुए सभी लोग खड़े हो गए और सम्मानपूर्वक अभिवादन किया। देवेश तेज़ी से वेदी की ओर चला गया। उन्होंने चारों ओर देखा और कहा, हालाँकि यह कनिष्ठ यांग परिवार का कुलपति है, लेकिन वह इस मामले के शिष्टाचार या प्रक्रिया को नहीं समझता है। आज यह बड़े चाचा द्वारा किया जाएगा। देवेश के लिए उत्तराधिकार समारोह की अध्यक्षता करना स्वाभाविक रूप से असंभव था। आखिरकार यह सभी सात लोगों के लिए एक प्रमुख कार्यक्रम है। यदि आप इसमें गड़बड़ी करेंगे तो आप स्वयं को मूर्ख बनाएँगे। यांग यिंग हाओ ने हल्के से सिर हिलाया, एक फ्लैश के साथ वह वेदी पर दिखाई दिया। जब यांग यिंग हाओ ने अपना भाषण शुरू किया तो देवेश चुपचाप पीछे हट गए और क्यू ही मेंग और अन्य से संपर्क किया। तुम कैसा महसूस कर रहे हो? देवेश ने मुस्कुराते हुए अपने अनुयायियों की ओर देखा। भयंकर हुओ जिंग चेन ने तिरस्कारपूर्वक कहा, इस युवा गुरु के अलावा किसी और को हुओ परिवार का कुलपति होने का विचार मेरे दिल को दुख पहुंचाता है। आप वास्तव में उस भूमिका के लिए उपयुक्त नहीं हैं, देवेश हंसा। देवेश, धन्यवाद, क्यू यी मेंग ने अचानक कहा। मुझे किस लिए धन्यवाद? देवेश ने सिर झुकाकर उसकी ओर देखा। मूर्ख होने का नाटक मत करो। आप और मैं दोनों जानते हैं कि आप उन महान ताकतों को स्वीकार करने के लिए बहुत उदार हैं, जिन्होंने उसी दिन आठ महान परिवारों पर दबाव बनाने और उन्हें पद छोड़ने के लिए मजबूर करने के लिए आपके साथ शरण ली थी। क्यू यी मेंग के चेहरे पर एक समझदार मुस्कान थी। दूसरे सोचते हैं कि आप ताकत इकट्ठा कर रहे थे, लेकिन मुझे पता है कि आपका उद्देश्य यह स्थिति बनाना था। देवेश चौंका, लेकिन उसने इनकार नहीं किया। इसका एक कारण है।
मैं हमेशा क्यू परिवार को विरासत में पाना चाहता था। अब मैंने इसे हासिल कर लिया है। स्वाभाविक रूप से मैं आपको धन्यवाद देना चाहता था। क्यू यी मेंग के चेहरे पर भावना का एक स्पर्श दिख रहा था। कहो, धन्यवाद में क्या चाहते हो? अगर तुम चाहो तो तुम मुझे पा सकते हो। वो जिन चेन और अन्य लोग चौंक गए और क्यू यी मेंग को अजीब नजरों से देखा। मेंग शान यी को जमकर खांसी हुई। उसका चेहरा पीला और बेदम था। क्यू यी मेंग, अब आप क्यू परिवार की कुलमाता हैं। आम जनता को देखते हुए ऐसी बातें कहना बहुत अच्छा नहीं है। यह क्यू परिवार की प्रतिष्ठा को प्रभावित करता है। मेंग जियोंग, क्या चोट अभी भी ठीक नहीं हुई है? देवेश ने विषय बदलने के लिए कृतज्ञतापूर्वक उसकी ओर देखा। मेंग शान यी ने कड़वाहट से मुस्कुराते हुए कहा, मुझे डर है कि मैं इस जीवनकाल में इस चोट से ठीक नहीं हो पाऊंगी। मेंग शान यी को गोस्ट किंग और पॉइजन किंग की भूत गैस द्वारा नष्ट कर दिया गया था। हालांकि आधे साल तक बिस्तर पर रहने के बाद वह अपनी जान बचाकर भाग निकले और यदि आज समारोह नहीं होता तो वह अभी यहाँ नहीं होते। देवेश ने भौहें सिकोड़कर कुछ सोचा और फुसफुसाया, अपना मुंह खोलो। आह, मेंग शान यी को संदेह था। अगले ही पल उसे लगा कि देवेश ने उसके मुंह में कुछ फेंक दिया है और उसने अनायास ही उसे निगल लिया। एक गर्म धारा उसके सीने में फैल गई और इससे उसे ताकत का संकेत मिला, यहाँ तक कि उसका पीला चेहरा भी बदल गया, थोड़ा गुलाबी हो गया। मेंग शान यी ने तुरंत अपने मन में कुछ अनुमान लगाया और उसके चेहरे पर बहुत खुशी थी। उसने अपनी मुट्ठी बंद करके कहा, धन्यवाद भाई यांग। देवेश मुस्कुराया और सिर हिलाया और कुछ नहीं कहा। इस समय यांग यिंग हाओ ने बोलना समाप्त कर दिया था और चिल्लाया, मैं समारोह संभालूंगा और अब शुरू करूंगा। घंटे और ढोल बज रहे थे, संगीत बज रहा था और जीवंत वातावरण असाधारण था। देवेश के मुंह के कोने एक अजीब सी मुस्कान में बदल गए और उत्तरी आकाश की ओर देखने लगे। ढोल की आवाज में उत्तर ने तेजी से कुछ आकृतियों को उकसाया। सभी के दिलों में अचानक घबराहट और बेचैनी फैल गई। यकीन से क्यू यी मेंग देवेश के साथ कंधे से कंधा मिलाकर दूर की ओर देख रहा था। वो आए हैं, देवेश ने ठंडी सांस ली। ढोल की आवाज जारी रही, लेकिन आठ महान परिवारों के कुलीन लोग गुप्त रूप से ध्यान केंद्रित कर रहे थे और अपनी ताकत जुटा रहे थे, तेजी से कार्य कर रहे थे और लड़ने के लिए उत्साहित और उत्सुक दिख रहे थे। हालांकि उन्होंने यहाँ कुछ विसंगतियां देखी, उत्तर से आने वाले आंकड़े भयभीत नहीं थे और वे अभी भी बिजली की तरह तेजी से बंद हो रहे हैं। देवेश दो दिनों तक सोल फाउंडेशन मंदिर में रुके थे, लेकिन इस स्थिति की आशंका पहले से ही थी। उत्तराधिकार समारोह एक आड़ के अलावा और कुछ नहीं था। पितृसत्ता पद की विरासत का सच्चा समारोह कल रात महान परिवारों द्वारा गुप्त रूप से आयोजित किया गया था। दूसरे शब्दों में क्यू यी मेंग और अन्य अब पहले से ही महान परिवारों के परिवार प्रमुख हैं। युवा पीढ़ी महान परिवारों की मुखिया बन गई, जो देवेश के साथ गठबंधन की आधिकारिक स्थापना का प्रतिनिधित्व करती थी। यदि ऐशग्रे क्लाउड एविल लैंड ने इस समय कार्रवाई नहीं की तो आज समारोह के पूरा होने के बाद देवेश सेंट्रल कैपिटल के अभिजात वर्ग का नेतृत्व करेंगे। पहले कार्य करने वाले को हमेशा लाभ होगा। यह ऐसी बात है जिसे हर कोई जानता है।
इसलिए भले ही यांग बाई को यह अंदाजा था कि यह एक जाल था, फिर भी उसके पास कार्रवाई करने के अलावा कोई विकल्प नहीं था। कुछ ही समय में छह महान दुष्ट राजाओं की आकृति सभी की आंखों में स्पष्ट रूप से देखने को मिल गई। वे एक षटकोणीय संरचना में चुपचाप मध्य हवा में लटके हुए खड़े थे। वे सभी उपहास की मुद्रा में थे और घोस्ट किंग और पॉइजन किंग के मुंह से हंसी की फुहार निकली। यह असहनीय लग रहा था, जिससे रक्त और क्यूई अनियंत्रित रूप से गिर रहे थे। छह महान दुष्ट राजा यांग यिंग हाओ और अन्य लोगों ने छह लोगों को घृणा की दृष्टि से देखा और सेंट्रल कैपिटल की सभी आंखों में अतुलनीय घृणा की भावना दिखाई दी। उनमें से ये कुआंग रेन और कांग रुई ने उन दो लोगों को देखा जिन्हें the profound yin ghost king के हाथों में पकड़ा हुआ था। स्वाभाविक रूप से वे ये शिन रॉ और कांग जान थे जिन्हें आधे साल पहले गिरफ्तार किया गया था। इस समय दोनों फटे हुए कपड़ों के साथ सुस्त लग रहे थे और उनकी सच्ची क्यूई पूरी तरह से गायब हो गई थी, इस हद तक कि वे सामान्य लोग लग रहे थे। यह देखा जा सकता है कि पिछले आधे साल में जब वे ऐशग्रे क्लाउड इविल लैंड के हाथों में थे, उन्हें अमानवीय यातना का शिकार होना पड़ा था। अपनी मुट्ठी में लोगों की ओर निर्देशित निगाहों से अवगत होकर the profound yin ghost king ने हंसते हुए कहा, महान परिवारों का उत्तराधिकार समारोह यह दुनिया में एक बहुत बड़ी घटना है। प्रभु ने हमें बधाई देने और एक मामूली उपहार देने के लिए आने का आदेश दिया है, कृपया मुस्कुराएं। इसके साथ ही वह आगे बढ़ा और ये शिन रॉ और कांग जान को नीचे फेंक दिया। ये कुआंग रेन और कांग रुई चिल्लाए और उड़ गए। ये शिन रॉ और कांग झान को पकड़ने के लिए तैयार हो गए। नहीं, यांग यिंग हाओ चिल्लाया। भूत राजा एक षड्यंत्रकारी था, वह ये शिन रॉ और कांग जान को इतने स्पष्ट रूप से वापस नहीं कर सका। साफ था कि दोनों के शवों के साथ छेड़छाड़ की गई थी। लेकिन हर किसी को आश्चर्य हुआ, ये शिन रॉ और कांग जान को क्रमशः ये कुआंग रेन और कांग रुई द्वारा पकड़े जाने के बाद कुछ नहीं हुआ। दोनों सुस्त लग रहे थे और जैसे उन्होंने अपनी आत्मा खो दी हो। कोई युवान क्यों ही नहीं, हालांकि वे सांस ले रहे थे, वे एक मृत शरीर की तरह थे। ये कुआंग रेन और कांग रुई ने सावधानीपूर्वक अपनी स्थिति की जांच की और कोई असामान्यता नहीं पाई। उन्होंने फिर भी कोई जोखिम लेने की हिम्मत नहीं की। उन्होंने उन्हें अपने अपने परिवारों को सौंप दिया और उन्हें आदेश दिया, उन्हें बंद कर दो। इसे व्यवस्थित करने के बाद दोनों व्यक्तियों ने ऊपर देखा और छह महान दुष्ट राजाओं को घूर कर देखा। ये परिवार के कुलपति और कांग परिवार के कुलपति वास्तव में सतर्क लोग हैं। भूत राजा कृपालु दृष्टि से मुस्कुराया। कम बकवास करो। आज जब से तुमने यहां आने का साहस किया, तुम बिना दफन के मर जाओगे। ये कुआंग रेन दहाड़े। छह महान दुष्ट राजाओं के सामने अचानक एक आकृति प्रकट हुई और उसने ये कुआंग रेन के शब्दों को बाधित कर दिया। उनका ये रूप देखकर सभी के चेहरे का रंग उड़ गया। दानव भगवान यांग बाई। किसी को नहीं पता था कि वह यहाँ कैसे दिखाई दिया, या भले ही वह हमेशा यहाँ रहा हो, और जब उसने खुद को दिखाने का फैसला किया तभी सभी ने उस पर ध्यान दिया। आप दोनों पुराने पितृसत्ता बहुत सख्त हैं। मैं आज यहाँ लड़ने नहीं आया हूँ। यांग बाई ने धीरे से भीड़ पर अपनी नजरें घुमाई। आप यहाँ लड़ने के लिए नहीं आए हैं, यांग यिंग हाओ ने ठंडे स्वर में कहा। फिर दानव भगवान और उनके छह महान दुष्ट राजाओं का यहाँ आने का क्या उद्देश्य है?
यांग बाई ने कहा, बात करने के लिए। बात करना सबके हाव भाव अजीब हो गए। उन सभी ने कभी सपने में भी नहीं सोचा था कि वे कभी यांग बाई के मुँह से ऐसे शब्द सुनेंगे। हालाँकि यांग बाई ने इन अजीब चेहरों पर कोई ध्यान नहीं दिया और इसके बजाय अपना ध्यान देवेश पर केंद्रित किया। ध्यान से उसकी जाँच की और उसकी आँखों की गहराई में एक गरिमापूर्ण प्रकाश चमक गया और जल्दी से चिल्लाया, मार्शल भतीजे, इसे कुछ समय हो गया है, हम आखिरी बार मिले थे। मार्शल अंकल, मुझे विश्वास है कि जब से हम पिछली बार मिले थे तब से आप ठीक हैं, देवेश मुस्कुराया। यांग बाई ने हल्के से सिर हिलाया, तुम्हारे मार्शल अंकल ने तुम्हें कमा का। मैंने यह अनुमान नहीं लगाया था कि तुम मेरे सबसे बड़े शत्रु बन जाओगे। ऐसी उपलब्धि हासिल करने के लिए मार्शल नेफ्यू ने कड़ी मेहनत की होगी। मार्शल अंकल मेरे बारे में बहुत ज़्यादा सोचते हैं, नायक हमेशा संकट के समय उभरते हैं, बल्कि मार्शल नेफ्यू को मुझे अपनी क्षमताओं को पूरी तरह से प्रदर्शित करने का अवसर देने के लिए मार्शल अंकल को धन्यवाद देना चाहिए। हम सब एक परिवार हैं, धन्यवाद की कोई आवश्यकता नहीं है। उनके विनम्र भाषण के बावजूद यह स्पष्ट था कि यांग बाई का चेहरा उदास था और वास्तव में वह काफ़ी दुखी थी। हालाँकि उन्हें लगा कि उनके अपने तरीके और निर्णय काफ़ी अच्छे थे, लेकिन इस बार उन्होंने वास्तव में गलत अनुमान लगाया था। उन्होंने सोचा भी नहीं था कि देवेश जैसा युवा इतना बड़ा तूफ़ान खड़ा कर सकता है कि उन्हें आज खुद यहाँ आने के लिए मजबूर होना पड़ेगा। मार्शल भतीजे, आज मार्शल अंकल वास्तव में आपसे बात करना चाहते हैं। यांग बाई की अभिव्यक्ति गंभीर हो गई। हालाँकि आपने अब जो ताकत इकट्ठा की है वह शायद मेरी पवित्र भूमि से अधिक है। अगर हम वास्तव में लड़ते हैं तो आपको क्या लगता है कि कितने लोग गिरेंगे? कैसा रहेगा अगर हम आज यहाँ शांतिपूर्ण ढंग से मामला सुलझा लें? अच्छा, देवेश ने बार बार सिर हिलाया। चूँकि मार्शल अंकल शांति बनाने के लिए तैयार हैं तो मार्शल नेफ्यू कैसे सहमत नहीं हो सकता है? मैं आप जैसे गुरु से दुश्मनी नहीं लेना चाहता। मार्शल भतीजा वास्तव में समझदार है, यांग बाई हँसी। हालाँकि अगली सांस में देवेश की अभिव्यक्ति ठंडी हो गई और उसने आगे कहा, लेकिन इससे पहले कि हम बात करें, क्या मार्शल अंकल अपना सिर झुका सकते हैं? मेरे पिता और ग्रैंड मास्टर वास्तव में इसमें काफ़ी रुचि रखते हैं। अशिष्टता, अत्याचारी सेना राजा ने दहाड़ते हुए कहा, तुम चोदू लड़के। लेकिन इससे पहले कि वह अपनी बात पूरी कर पाता, यांगबाई ने हाथ उठाकर उसे टोक दिया। धीरे धीरे अपना सिर हिलाते हुए यांगबाई ने आह भरी और कहा, ऐसा लगता है जैसे मार्शल नेफ्यू ने मुझसे दुश्मनी करने की ठान ली है। उसके हाव भाव काफ़ी व्यथित लग रहे थे, मानो वह सचमुच देवेश के फैसले से दुखी हो। मार्शल भतीजे, यहाँ आपके निर्णय अनगिनत लोगों और परिवारों के जीवन को प्रभावित करेंगे। मुझे आशा है कि आप चीज़ों पर ध्यान से सोच सकते हैं। यांग बाई ने मनाने का एक आखिरी प्रयास किया। आपको आठ महान परिवारों के सदस्यों से पूछना चाहिए, केंद्रीय राजधानी के लोगों से पूछना चाहिए, क्या वे आपके साथ बैठकर शांति पर चर्चा करने के इच्छुक हैं? देवेश ठंडे स्वर में चिल्लाया। यांग बाई ने लंबी आह भरी, अगर ऐसा है तो कहने को और कुछ नहीं है। जैसे ही यांग बाई ने ये शब्द बोले, हवा अचानक तनावपूर्ण हो गई। देवेश ने यांग बाई की ओर गहराई से देखा और दहाड़ते हुए कहा, लड़ो। आठ महान परिवारों के सभी स्वामी भाग गए, जबकि देवेश के घर के कृषक जो भीड़ के बीच छिपे हुए थे, उन्होंने भी कार्रवाई की। तेरह रक्त योद्धाओं, लूसी, यी युआन चुन, लिंगताइजू और दस ट्रांसेंडेंट रियलम स्वामी जो पिछले महीने देवेश में शामिल हुए थे, सभी ने अपनी सच्ची क्यूई को आगे बढ़ाया और छह महान दुष्ट राजाओं को घेर लिया। एक दुष्ट चिल्लाहट के साथ जहर राजा ने हरी जहरीली गैस का एक बादल भेजा जिसने तुरंत क्षेत्र को घेर लिया।
उसी समय गोस्ट किंग के शरीर से सैकड़ों क्रोधित आत्माएँ निकलीं, चिल्लाती और चिल्लाती हुई वे सेंट्रल कैपिटल की सेनाओं की ओर उड़ गईं। लाइटनिंग फ्लैश शैडो किंग बिजली के बोल्ट में तब्दील हो गया और युद्ध के मैदान में टिमटिमाता रहा। लगभग कोई भी उसकी हरकत का पता नहीं लगा सका, केवल एक छायादार आकृति सड़ती हड्डियों पर कीड़े की तरह उसके पीछे चली गई। स्वाभाविक रूप से यह यिंगज्यू था। यिंगज्यू जो ट्रांसेंडेंट दायरे में घुस गया था, अभी भी लाइटनिंग फ्लैश शैडो किंग जितना तेज नहीं था, लेकिन उसकी गति को कुछ हद तक सीमित करना कोई समस्या नहीं थी। अत्याचारी सेना के राजा ने बार बार भयंकर घूंसे मारते हुए पृथ्वी को हिला देने वाली दहाड़ निकाली। उनकी शैली में कुछ भी आकर्षक नहीं था, केवल शुद्ध ताकत के साथ मुक्केबाजी थी, लेकिन स्वर्गमंच पर बलिदान देने वाले यांग परिवार को सीधे धूल में गिराने और आसपास की भूमि को डुबाने में उन्हें अभी भी केवल कुछ ही क्षण लगे। थंडरबोल्ट बीस्ट किंग ने भी एक अजीब दहाड़ निकाली और सातवें क्रम के राक्षस जानवर स्पाइडर मदर के नेतृत्व में पास के पांचवें और छठे क्रम के राक्षस जानवरों को बुलाया। उसी समय ऐशग्रे क्लाउड ईविल लैंड के सभी स्वामी, चाहे वे अपनी शक्ति के तहत उड़ान भरते हों या क्रूर राक्षस जानवरों पर सवार हों, भी वहां पहुंचे। छह महान दुष्ट राजाओं में से पांच ने तुरंत भयंकर हमला करना शुरू कर दिया। केवल शान किंग लो झिझकी, उसके चेहरे पर एक जटिल अभिव्यक्ति दिखाई दी। वह चुपचाप कुछ दूरी तक पीछे हट गई और आसपास के किसानों को उत्तेजित करने के लिए केवल ट्रू क्यूई की लहरें भेज रही थी। वह यह लड़ाई नहीं लड़ना चाहती थी, लेकिन यहाँ यांग बाई के साथ उसके पास कार्रवाई करने के अलावा कोई विकल्प नहीं था। अयोग्य शिष्य, आज तुम्हारी मृत्यु का दिन है। लिंग ताई जू ने सीधे दानव भगवान की ओर उड़ान भरी और यांग बाई पर हमला करने के लिए कई आठ महान परिवारों के पारियों के साथ मिलकर काम किया। सम्मानित मास्टर, यांग बाई ने दयापूर्वक उसकी ओर देखा, लेकिन वास्तव में उसने आमने सामने की लड़ाई नहीं की, बल्कि पलटकर उड़ गई और प्रकाश की चमक में गायब हो गई। कोई नहीं जानता था कि वह क्या कर रहा है। देखते ही देखते अभूतपूर्व युद्ध छिड़ गया। सेंट्रल कैपिटल आठ महान परिवार, देवेश की हवेली और ऐशग्रे क्लाउड इविल लैंड सभी ने इस लड़ाई में अपनी लगभग सारी शक्ति लगा दी थी। यांग परिवार की सेनाओं के आसपास केंद्रित विभिन्न मार्शल कौशल और कलाकृतियों ने हमलों की एक के बाद एक लहरें भेजी, जिससे स्थानीय क्षेत्र में विश्व ऊर्जा अशांत हो गई। हालांकि सात परिवारों के नए पितृपुरुष भी इस लड़ाई में भाग लेना चाहते थे, लेकिन उनके पास अपने अपने परिवारों के सबसे मजबूत स्वामियों द्वारा संरक्षित पीछे रहने के अलावा कोई विकल्प नहीं था। स्थिति स्पष्ट होने से पहले सातों परिवारों को मैदान में उतरने की इजाजत नहीं मिल रही थी। केवल देवेश ओल्ड डेमन के साथ युद्ध के मैदान में आगे पीछे घूमता रहा। उनके ज्ञान सागर के अंदर एकांत सुनहरी आंख ने एक महान सक्शन बल भेजना जारी रखा। हर बार जब एक अमर असेंशन बाउंड्री मास्टर की मृत्यु हो जाती है, देवेश उस आध्यात्मिक ऊर्जा को अवशोषित कर लेता है जो उनके नष्ट हुए ज्ञान सागर से लीक हो जाती है, जब तक कि वह सौ मीटर से कम दूरी पर होता। देवेश ने किसी भी ट्रांसेंडेंट प्रेजेंट के साथ परेशानी नहीं चाहिए, उसका लक्ष्य केवल विभिन्न अमर असेंशन बाउंड्री मास्टर्स थे। ओल्ड डेमन द्वारा कार्रवाई किए बिना भी देवेश अजय था। अमर असेंशन सीमा में कोई भी उसका प्रतिद्वंद्वी बनने के योग्य नहीं था। ऐशग्रे क्लाउड इविल लैंड में केवल एक दर्जन ट्रांसेंडेंट थे, जो आठ महान परिवारों और देवेश की हवेली की संख्या के पांचवें हिस्से से भी कम थे। यांग यिंग हाओ का प्रारंभिक विश्लेषण सही था। जब तक देवेश और आठ महान परिवार एकजुट हुए, ऐशग्रे क्लाउड इविल लैंड को हराना वास्तव में उतना मुश्किल नहीं था। लड़ाई दोपहर में शुरू हुई और अगले दिन सुबह तक जारी रही।
दोनों पक्षों में अनगिनत मौतें और चोटें हुईं, लेकिन हालाँकि आठ महान परिवारों और देवेश की सेनाओं को भारी नुकसान हुआ, दूसरी ओर ऐशग्रे क्लाउड ईविल लैंड की सेनाएँ लगभग नष्ट हो गईं। इस लड़ाई के बाद ऐशग्रे क्लाउड ईविल लैंड के लिए उबरना संभवतः असंभव होगा। आशा देखते हुए आठ महान परिवारों और देवेश के कृषकों ने और भी अधिक बहादुरी से लड़ाई लड़ी, जबकि ऐशग्रे क्लाउड ईविल लैंड के कृषक और मॉन्स्टर बीस्ट्स लगातार हारते रहे। शान क्विंग लो, जो आठ महान परिवारों के उस्तादों के एक समूह के साथ एक घमासान युद्ध में लगी हुई थी, को अचानक एक रहस्यमय आभा अपने पास आती महसूस हुई, जिससे उसका दिल बैठ गया। यांग बाई अचानक उसके सामने आ गई। किंग लो, मेरे साथ आओ, यांग बाई ने शांतिपूर्वक आदेश दिया और शान क्विंग लो के आसपास के हमलावरों की ओर हथेली से दो आकस्मिक प्रहार किए। यांग बाई की थर्ड ऑर्डर ट्रांसेंडेंट ताकत के खिलाफ आठ महान परिवारों के ताकतवर लोग विरोध करने में असमर्थ थे। वे सभी खून उगल रहे थे क्योंकि उन्हें कागज की पतंगों की तरह आसानी से उड़ा दिया गया था। शान किंग लो हक्का बक्का रह गया, लेकिन उसने तुरंत सिर हिलाया और यांग बाई के पीछे पीछे चला गया। जैसे ही यांग बाई उड़ गई, यांग बाई ने अपना हाथ लहराया और अपनी और शान किंग लो की आभा को अलग कर दिया। नीचे की लड़ाई पर अपनी आँखें घुमाते हुए उसकी अभिव्यक्ति उदासीन रही। ऐसा प्रतीत होता था कि उसका हस्तक्षेप करने का कोई इरादा नहीं था। माई लॉर्ड, वास्तव में आपका उद्देश्य क्या है? शान किंग लो ने कुछ देर तक चुपचाप यांग बाई को देखा, लेकिन उसे कुछ न बोलते देख उसने साहसपूर्वक पूछने की पहल की। मेरे लक्ष्य, यांग बाई ने उसकी ओर देखा। हमारी पवित्र भूमि के शिष्यों को बड़े पैमाने पर नुकसान उठाना पड़ा है, जबकि मेरे साथी दुष्ट राजा भी गंभीर संकट में हैं। क्या आप उन्हें बचाने का इरादा नहीं रखते हैं? मैं उन्हें क्यों बचाऊँगा? यांग बाई हल्के से मुस्कुराई, मुझे इससे क्या फर्क पड़ता है कि वे जीवित रहें या मर जाएँ। निश्चित रूप से सर डेमन लॉर्ड पवित्र भूमि के लोगों को केवल मोहरे के रूप में देखते हैं। शान किंग लो की खूबसूरत आँखों में एक जटिल रोशनी चमक उठी। आपने पवित्र भूमि के अस्तित्व की कभी परवाह नहीं की। यह हास्यास्पद है कि गोस्ट किंग और अन्य लोगों ने सोचा कि आपके नेतृत्व में पवित्र भूमि अंततः आठ महान परिवारों को नष्ट कर देगी और इस दुनिया का निर्विवाद शासक बन जाएगी। स्वाभाविक रूप से यह केवल उनकी इच्छाधारी सोच थी। मैंने उनसे कभी ऐसे शब्द नहीं बोले। यांग बाई ने बिना किसी हिचकिचाहट के सिर हिलाया। उस मामले में सर डेमन लॉर्ड ने मुझे आपका अनुसरण करने का आदेश क्यों दिया? शान किंग लो का गर्वित सीना असंतोष से ऊपर नीचे हो रहा था। क्योंकि मुझे अपने पीछे खड़े होने के लिए एक महिला की जरूरत है। यांग बाई ने बड़ी दिलचस्पी से उसकी ओर देखा, लेकिन उसकी आँखें पूरी तरह से धुंधली और वासना से रहित थीं। शान किंग लो ने मुस्कुराते हुए जवाब दिया, मैंने नहीं सोचा था कि सर डेमन लॉर्ड को महिलाओं की परवाह है। मैं अभी भी एक पुरुष हूँ, एक पुरुष को एक महिला की जरूरत होती है, यांग बाई ने स्पष्ट रूप से कहा, लेकिन स्वर्ग के तहत केवल आप ही मेरी महिला बनने के लायक हैं। आप निश्चिंत रहें, मैं आपके साथ कुछ नहीं करूँगा। मुझे सिर्फ इतना चाहिए कि आप मेरे साथ रहें और जो आने वाला है उसका गवाह बने। हमेशा अकेले काम करने वाला व्यक्ति कुछ हद तक अकेला होता है। गवाह? आप मुझे क्या गवाही देना चाहते हैं?
शान क्विंग लो ने काफी भ्रमित होकर पूछा। तुम जल्द ही समझ जाओगे, अब ज्यादा देर नहीं होगी। यांग बाई रहस्यमय ढंग से मुस्कुराई। शान किंग लो ने स्पष्ट रूप से देखा कि उसकी आंखों की गहराई में उत्साह की झलक थी जो उसने पहले कभी नहीं देखी थी। जाहिर है, जो कुछ भी घटित होने वाला था वह उसके लिए बहुत महत्वपूर्ण था। किंग लो, मेरे मार्शल भतीजे के साथ आपका रिश्ता सरल नहीं लगता है, यांग बाई ने अनजाने में ऐसा कहा। शान किंग लो का दिल उछल पड़ा, लेकिन वह जल्द ही शांत हो गई और शांति से जवाब दिया, कुछ विशेष परिस्थितियों के कारण मैं पहले से ही उसकी महिला हूं। यांग बाई थोड़ा आश्चर्यचकित हुई, लेकिन उसने ज्यादा परवाह नहीं करते हुए शांति से सिर हिलाया, यह सब अतीत की बात है, अब से उसके बारे में भूल जाओ। हालांकि वह काफी अच्छे हैं, लेकिन मेरा अनुसरण करके आपको एहसास होगा कि यह दुनिया उतनी सरल नहीं है जितना आप सोचते हैं और आपको बहुत सी चीजें और दृश्य देखने को मिलेंगे जिनकी आपने पहले कभी कल्पना भी नहीं की थी। शान किंग लो ने उत्सुकता से यांग बाई की ओर देखा, उसे समझ नहीं आया कि उसका क्या मतलब है। सर दानव भगवान कहाँ हैं? अत्याचारी बल के राजा के होठों से महान दहाड़ निकल गई क्योंकि उसे देवेश के घर के पारलौकिक लोगों द्वारा घेर लिया गया था। हालांकि उनके पास आश्चर्यजनक व्यक्तिगत ताकत थी, दो मुट्ठियां चार मुक्कों को नहीं रोक सकती थीं। देवेश की सेना के कई आकाओं के भयंकर हमले के तहत वह धीरे धीरे दबाया जा रहा था। यह देखते हुए कि पवित्र भूमि के लोग एक एक करके मर रहे थे, फिर भी यांग बाई को कार्रवाई करते नहीं देख रहे थे, अत्याचारी बल राजा काफी व्यथित था। ऐशग्रे क्लाउड ईविल लैंड ने केंद्रीय राजधानी पर खुले तौर पर हमला करने की हिम्मत लगभग पूरी तरह से यांग बाई की जबरदस्त ताकत के कारण की थी। यदि दानव भगवान न होते तो ये दुष्ट राजा मृत्यु की तलाश में मूर्खतापूर्वक यहाँ कैसे भाग सकते थे? मुझे डर है कि सर डेमन लॉर्ड ने हमें छोड़ दिया है, भूत राजा ने भयंकर गर्जना की, एक विशाल काला बादल जिसने उसके चारों ओर एक विशाल मुड़े हुए चेहरे का आकार ले लिया। वह जहां भी जाता, यह विशाल मुख शत्रु कृषकों को पूरा निगल जाता और उन्हें चबाने के बाद ताजा खून उगलता।